वास की अवधी अब समाफ्थ होने को है और दुर्योधन के सैनिक हमें सियार की भाती सूंगते फिर रहे हैं जो आग्या ब्रादा शिरी ये क्या कर रहे हो दिखने में तो भद्र और व्यवार में चांडा लगते हो मूर्क बालक तुम्हारे माबापने शिक्षा नहीं दी तुम्हें बढ़ों से कैसे बात करते हैं जाओ और अपने माता पिता से पूछ कर आओ कि इस ताल को गंदा करके तुम कौँ अच्छा काम कर रहे हो जल गंदा नहीं करूँगा तो हाथ पैर कैसे धूँगा शीगरी इस ताल से निकलो इस ताल से मैं दीवी के स्नान के लिए जल लेता हूँ और तुम इससे गंदा कर रहे हो जल का उपयोग नहाने धोने और शरीर की गंदगी दूर करने के लिए होता है मंद बुद्धी वो जल बहती धारा का होता है जहां गंदगी रुकती नहीं ये ताल है नदी नहीं तुम यहाँ से निकलो अनेथा मैं अपनी सभ्यता की सीमा लांग जाओंगा मैं नहीं जाओंगा तो क्या कर लोगे अभी बताता हूँ मैं बच्चों पे हाथ नहीं उठाता किंदु तुमने सारी सीमा तोड़ दी तो मैं तो सब बेता सिखाने ही पड़ेगी कहरो वट्स यह तुम क्या कर रहे हो प्रभू इसने पूजा का जलापवेत रखिया है मैं इसे दंड दूँगा ऐसा मत खरो वट्स यह माहबली भीम तुम्हारे दादा है मेरे दादा श्री भीम हाँ मुझे शमा कीजिए दादा श्री मुझे शमा कीजिए तुम मेरे पौत्र हो मेरे गटूत कच के पुत्र हाँ हाँ दादा श्री मुझसे अंजाने में ऐसा अपराध हुआ है जिसकी कोई शमा नहीं नहीं पौत्र नहीं भूल मुझसे भी हुई है मैंने भी बड़े होने का कोई अच्छा परिचे नहीं दिया मेरे लिए मात्र जल था और तुमारे लिए पूजा का स्थाल इसलिए भूल जाओ जो भी हुआ कैसे भूल जाओ दादा श्री मैंने अपनी शक्ती का दुरूपियों किया वो भी अपने दादा श्री पर मुझे इसके लिए अपने आपको दंड देना होगा नहीं पौत्र नहीं मैंने तुमारा बाले काल नहीं देखा हर पौत्र बाले काल में अपने दादा पे हाथ उठाता है मन मेला न करो पौत्र हमारा मिलना शायद इसी प्रकार लिखा था प्रिये भीम तुमने आने में बहुत विलम कर दिया और ये ब्राता शिरी ये बर्बरीक है मौरवी और गटोतकच का पुत्र और बर्बरीक ये तुम्हारे बड़े दादा युजिस्थर प्रडाम दादा अर्जुन प्रडाम नकल सहदेव और तुम्हारी दादी द्रॉपवी प्रडाम दादी शिरी आईश मार भगा बर्बरीक बड़ा सुन्दर नाम है सुन्दरता के साथ साथ ये अद्बुत शक्ति शाली भी है और जानते हो द्रॉपवी इसने मुझे मल्युद में प्रास्त किया ये बालक आपको हाँ द्रॉपवी ये यहाँ वन में सिद्धियां प्राप्त करने आया था और मेरी इससे भेट होगे पुत्र बर्बरिक तुम्हारी दादे श्री हेडिमबा माता श्री और पिता श्री कैसे है दादा श्री जब से मैं श्री कृष्ण से शिक्षा प्राप्त करके निकला हो तब से उनके दर्शन नहीं हुए लेकिन ये विदित है कि वो सदेव पिताशी और आप सब की चिंता में लगी रहती है गोड़ी के टापों की आवास भाताशे लगता है दुर्योधन के सैनिक हमें ढूड़ते हुए यहां तक आप पहुचे है हमारा वनवास तो समाथ हो चुका है अब हमारा अज्यात्वास चुरू हो रहा है कदाची तुम्हारा कथल सकते है हर्जुन और यदि उन्होंने हमें ढूड निकाला तो एक बार फिर हमें बारा बरस का बनवास और एक बरस का अज्यात्वास सेहना होगा वो आपको नहीं ढूड पाएंगे दादा श्री यह बर्बरीक आपके पौत्र का वचन है आखे खोलो पूत्र प्रडाम प्रभू कल्यान हो हम तुम्हारी अराधना से अती प्रसन है पूत्र कहो क्या फर्मागना चाहते हो प्रभू प्रथा में इच्छा थी कि आपके दर्शन हो वो अब पूर्ण हुई और दूसरी मैं ऐसी शक्ती चाहता हूँ प्रभू जिससे मैं दुर्बल और निसाहाय लोगों की रक्षा कर सकूँ इन्हें स्विकार खरो पुत्र ये बान बहुत अचूप बान है पहला बान छोड़ने से तुम युद्ध भूबी में जिनका भी बत करने की काम ना करोगे ये बान उनके शरीर पर मृत्यू चिन्ह बना देगा तूसरे बान के चलने से जिन जिन के शरीरों पर मृत्यू चिन्ह बने हैं ये उनका बत करतेगा तथा तीसरा बाण समस्त स्रिष्टी का विनाश कर देगा किन्तु ध्यान रहे पुत्र इन बाणों का कभी दुरुप्योग मत करना स्मरन रहे तुम सदैव दुर्भल का साथ दोगे हारे का सहारा बनोगे जो आग्या प्रभु बरबरिक को प्रलय वाली शक्ती मिल गई इन तीन बाणों की साहिता से वो विश्व भर की सेना को अकेले समाप कर सकता था पांडव दुरुपदी के साथ अपना एक वर्ष का ग्यातवास पूरा करने महराज विराट की राजधानी पहुँच गए दुरुपदी शेलिंदरी बन गई और उसे महराणी सुदेशना ने अपनी सेवा में रख लिया युदिश्टर विराट नरेश के विशेश शेवक हो गए भीमरसोया बन गए अरजुन ने विराट पुत्री उत्तरा को नित्त की शिक्षा दी नकुल अश्वशाला की देखपाल करने लगे और सहदेव ने चरवाहे का कार्य किया अग्यातवाज सबाप्त होते ही पांडवों का दूद बनकर श्री क्रेशन कौरवों के पास गए परंतु दुरियोधन ने उनकी बात नहीं मानी युद्ध होगा बड़े भाईया अवश्य होगा युद्ध को टालने का मेरा अंतिम प्रयास मेरा शांती प्रस्ताव विफल हो गया मामा शकुनी के द्यूद के पासे अब जुए की विसाथ से निकल कर नर संगार का न्रित्य कर रहे है हस्तिनापूर नरेश धृतराष्ट ने नेत्रहींता को अपना रक्षा कवच बना लिया है और पुत्रमोह के कारण वो अपना राजधर्म भूल चुके है मैंने आप पांडवों के लिए केवल पांच गाउं मांगे थे किन्तु दुरियोधन ने कहा कि पांच गाउं तो क्या वो सुई की नोक के बराबर भूमी भी नहीं देगा हे केशव सत्ता और शक्ति के मद में चूर अनुज दुरियोधन चाहे कुछ भी कहे किन्तु पांडवों की ओर से अंतिम नर्णयन लेने का अधिकार मैं आपको सुफता हूं बाद है प्रशन अब केवल न्याई संगत अधिकार का नहीं है महराज अब प्रशन है धर्म का और मैं तो सदैव धर्म के हित की बात करूँगा और यही कहूंगा कि हे सर्वशेष्ट धनुर्धर उठाओ अपना गांडी हे गदाधारी भीम उठाइए अपनी गदा हे धर्मराज युदिष्ठिर उठाइए धर्म की धजा जब जब राजनीति करने वाले लोग असमवे दन्शील होंगे तब तब शस्त्र उठेगा यह युद्ध होगा सत्य और असत्य का न्याई और अन्याई का धर्म और अधर्म का इसलिए यह धर्म युद्ध है जिसके लिए धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्र चुना देया है अर्थात यह युद्ध तो होगा नावासुदे मिस संदे है पांचाली हे मधुसुदन अन्तिम सास लेती मेरी प्रतिशोत की जवाला को आपने पुढ़ जिवित किया है हे नरस्रेश्ट यह आपका वचन है आश्वासन मात्र नहीं नारी के सम्मान को तार-तार होते देखा है आपने हे दिननात आपने मेरी लाज ठकी इन खुले केशों के साथ यदि मैं चिता तक जाती तो मेरा स्थान नरक में निश्चित था कृष्णे तुम्हारे रूप में समस्त नारी जाती का आपमान करने वालों को चिता भी नहीं मिलेगी उनके शवों पर विलाप करने वाला कोई नहीं होगा होंगे केवल कित कुमार बर्बरे के कुमार बर्बरे के दादिश्री बर्बरे विधाता ने तो मेरे भाग में प्रतिक्षा ही लिग दी है कभी अपनों के प्रतिक्षा उम्र भर तेरे दादे की प्रतिक्षा और अब तेरी प्रतिक्षा दादिश्री आपकी यही प्रतिक्षा तो आपके अपनों की शक्ति है आपने जिस कारे के लिए गुरुदेव श्री कृष्ण के पास भेजा था उनके मार्क दर्षन में वो पूर्ण हुआ आज आपके बर्बरीक को संसार की बड़ी से बड़ी शक्ती भी चुनौती नहीं दे सकती पुत्र बर्बरीक? प्रडाम माते अयुश मान भव पुत्र क्या तुम्हें मेरी सुद्ध कभी नहीं आई? मैं तेन रात तुम्हारे ही जिनता में थी आप मेरी जननी है ऐसा हो सकता है कि मैं अपनी जननी को भूल जाओ? आप, दादी, तथा पिता श्री सब मेरे हिर्दाय में बसे हुए है पुत्र, जिस कारे है तु, बासुदेव ने तुम्हें कुप्ट शेत्र भेजा था, वो पून हुआ? हाँ माते, गुरुदेव के आशिरवात से देवी ने प्रकाठोकर मुझे सिध्या प्रदान की धन्य है माता दादी, वन में मेरी दादा श्री, दादी द्रौपती, तथा समस्त पांड़ो कुल से भेट हुई अच्छा, तो तुम्हें उनके दर्शन प्राप्त हुए? हाँ दादी श्री, वो कह रहे थे कि उनका अग्यातवास चल रहा है, यदि किसी नोंने देख लिया, तो उने फिर से वनवास जाना पड़ेगा हाँ पुत्र, अग्यातवास के पस्चात भी कौरों ने पांड़ों को नहीं स्विकरा मैं समझा नहीं दादी श्री, राजपाट की लड़ाई में पांड़ों कौरों में लड़ाई छिड़ गई है, चल बल कौरों का धर्म है, पांड़ों का सत्याहिंसा कर्म है क्रिष्ण शांती दूद बनकर मध्यता करने गए, किन्तु दुर्योधन ने उनकी एक न सुनी, ये तो अन्याय है, युद्ध की तयारी हो चुकी है, इधर केवल पांच पांड़ों, तेरे पिता और स्री कौरों की होगी, क्योंकि उनके पास तो आपार सेना है, मेरे होते ऐसा कदापी नहीं हो सकता, यदि कौरफ सारे विश्व से एक विशाल सेना भी इखटी कर ले, उनके पास मेरे इन बाड़ों का सामना करने का साहस नहीं है, पुत्र, तु अभी एक बालक है, इतने बड़े युद्धाओं के समक्ष, तु अकेला क्या कर सकेगा, माते, पुत्र, माते, मैं केवल वहां जाकर युद्ध देखूंगा, मैंने देवी सिध धंभी का, तथा भगवान शिव को वचन दिया है, कि जो पक्ष कमजोर सिध्धों का, मैं केवल उसी की साहता करूँगा, मेरे ये बाड़, केवल हाने वाले पक्ष के लिए चलेंगे, पुत्र, युद्ध जीत कराओ, और इतिहास बनाओ, सदा हारे का सहरा बनाओ युवक, पता नहीं तुम मित्र हो या श्यत्रू, किन्तु वीर्दा तुम्हारे अंग-अंग से छलकती दिखाई पड़ती है तुम यहां किस पक्ष को अपना समर्थन देने आया हो? मैंने कोई निर्ड़ाय नहीं लिया है, इस समय तो मैं युद्ध को निकट से देखने की अनुमती लेने आया हूँ वो तो तुम्हें सरलता से प्राप्थ हो जाएगी युवक, यह धर्म युद्ध है कोई भी युद्धा बिना दबाओ के किसी भी पक्ष को अपना समर्थन दे सकता है विचार करने की बाद तो मातर ये है कि कौन सा पक्ष धर्म, कौन सा अधर्म की ओर है सुना है, इस युद्ध में इतने महारती इकठा हो रहे हैं, जो पहले कभी नहीं हुए सत्य है युवक, केवल ये बताओ कि तुम अपना समर्थन किस पक्ष को दोगे मैं तो सदेव निर्बल के पक्ष में हूँ, मैं पराजित का मित्र हूँ ये दैव विगुण है, मानवी नहीं, तुमारी सेना कहा है युवक मैं स्वयम एक सेना हूँ, मैं अकेला ही युद्ध करके किसी भी सेना को परास्त कर सकता हूँ तुम्हारा व्यक्तित विचित्र है, युवक सक्थ तो प्रदर्शन के पश्चाथ ही सिदोता है, मैं दुर्पग पुत्र धिष्ट दुम्ने, पांडो सेना का प्रधान सेना पती, तुम्हें अपने क्षेत्र से युद्ध देखने का निमंत्र देता हूँ धन्यवाद, मुझे पांडव पक्स से यही अपेक्षा थी दुर्योधन ने अपनी सेना के महारथियों से प्रश्चन किया है, कि उनमें से कौन कितने दिनों में सेना समेत पांडवों का वदगर सकता है पितामाभीश्म और कृपाचारे ने एक मास, दुर्णाचारे ने पंदरा दिन, अश्वत थामाने दस दिन, तथा करण ने छे दिनों में युद्ध की समाप्ती की घोशना की है केशो, आपका तात्परी क्या है? यही प्रश्ण मैं आप सबसे करना चाहता हूँ, कि आप मेंसे कौन कितने दिनों में समस्त कौरव सेना को नश्ट कर सकता है वसुदेव, पितामाभीश्म और अन्य महारतियों का युद्ध से पहले ही विजय की घोशना करना नेरा धार है और हमारे शिवर में ऐसे ऐसे युद्धा हैं, जिन्नोंने कभी पराजय का स्वाद नहीं चखा और यदि चाहें, तो अकेली इस सारे कुरु सेना का डाश कर सकते हैं और हे वसुदेव, जहां स्वयम आप हैं, वहां पराजय का तो प्रश्णी नहीं उठता है और फिर भी अगर चित की शांती के लिए आप जानना चाते हैं, तो सन्ये वसुदेव महादेव की सौगंद, जब मेरे वानों की वर्षा होगी तो अगनी बरसेगी और वागनी कुरू सेना और सेना बत्यों को यू जिलाकर बसम कर देगी जैसे गिशम रितू सुकिवी गाज को जलाकर राख कर देती है महाराज, एक विचित्र युवक आया है, उसकी बातों में बड़बोलापन है किन्तो उसके मुखमंडल पर छलगता आप में विश्वास उसकी कही गई इस बात को सत्यसाबित करता है वो कहता है कि मैं अकेले ही युद्ध शेत्र में समस्त सेना को समाप्त कर सकता हूँ ये तो किसी पागल का प्रलाप लगता है नहीं बात यो वक है युद्ध की बात करता है चल कर देख तो लो उसे यो वक गुरुदेव आप सुरुदे प्रडाम प्रबु आयुश्मान भुव पुत्र ये तुम्हारे दादाश्री अर्जुन है हाँ, गुप्त शेत्र में हम अल्प समय के लिए मिले थे प्रडाम दादाश्री विजैई भव पौत्र गुरुदेव मुझे युद्ध की सूचना मिली और मैं चला आया हाँ, वत्स युद्ध की घोशना हो चुकी है अब हमें अपने पक्ष की शक्ती का विस्तार करना होगा गुरुदेव अब आपको चिंता करने की क्या वह शक्ता है आपका शिश्य सिद्ध शेत्र से सिद्ध्या प्राप करके लोटा है मैं अकेला ही समस्त कौरफ सिना को समाप्त कर सकता हूँ गुरुदेव ये है मेरी साधना का प्रसाद जो मुझे देवी से धंबिका और भगवान शिव ने दिये हैं इन बाणों की विशेष्टा क्या है पुत्र पहला बार जब चलेगा तो जिन लोगों के वद की मैं काम ना करूंगा ये उन पर मित्यू चिन बना देगा पुत्र ये कुछ अतिश्योक्ति नहीं लगती झाल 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 इस व्रक्ष के सारे पत्ते मेरे लक्ष पर हैं गुरुदेव झाल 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 गुरुदेव पहले बाड़ ने अपना कारे पूरा कर दिया पुत्र तुम्हें विश्वास हैं कि सारे पत्तों पर चिन लग गए हैं हां गुरुदेव गुरुदेव अब मेरे दूसरे बाड़ को छोड़ने से जितने पत्तों पर चिन हैं वो भूमी पर गिर जाएंगे और तीसरा बाड़ तो प्रले के समान है यदी मेंने इसका प्रियोग किया तो सारी सिष्टी का विनाश हो जाएगा मैं इसका प्रियोग कभी नहीं करूँगा रुख जा पौत्ल अब मुझे पूर्ण विश्वास है कि इस महा युद में हम पांटव दुर्बल नहीं हो सकते हैं दुर्बल तो अब कौरव लगते हैं ऐसा मत कहिए दादा श्री अनिथा अनर्थ हो जाएगा क्या अनर्थ होगा पुत्र गुरुदेव मैंने देवी सिद्ध अमरिका तथा भगवान शिव को वचन दिया है कि युद्ध में जो पक्ष कम्जोर सिद्ध होगा मैं उसकी और से युद्ध करूँगा तो इसका अर्थ ये हुआ पौत कि बीच युद्ध में भी आप हमारी शत्रु का पक्ष ले सकते हो हाँ दादा श्री यदि युद्ध में कौरव पक्ष कम्जोर सिद्ध हुआ तो देवी को दिये वचन के अनुसार मुझे उनकी और से ही युद्ध करना पड़ेगा चलो पार्थ विश्राम कर लो शमा करें कौरुदेव मैंने निड़य लिया है कि युद्ध शेत्र से बाहर रहकर ही युद्ध देखूँगा चलो पार्थ युद्ध में तो हमारी विजय निश्चित है निश्चंदे किन्त जो मैं अभी सुनकर आ रहा हूं उसका आर्थ यह है कि पहले हमें पराजय की सीमा तक पहुंचना होगा और पराजय का आर्थ है पांडवों में से दो तीन की मृत्यू और पांडव सेना का विनाश पराजय मैं कुछ समझा नहीं किशा पार्थ यदि हम कौरव सेना का नाश कर दें और विजय की ओर चलें तो बरबरीक अपने दो ही बानों से अपने विजय उल्लास को पराजय में बदल देगा तो आप क्या करें तुम ही बताओ मित्र क्या सचमच बरबरी के बान चमतकारी होंगे अवश्य मित्र यदि वो वान महादेव ने स्वयम बरबरी को दिये हैं तो निश्य थी वो चमतकारी होंगे बरबरी को युद्ध से हाटाना होगा अन्यता ये युद्ध की दिशा बदल देगा ये धर्म युद्ध है धर्म को बचाने है तु अब यही एक विकल्ब शेश है प्राणा गुरु देव प्राणा धाश्री आयुष्मान भावा प्रभु आप शान्त क्यों हैं क्या चिंता है आपको पुत्र कल से युद्ध शुरू हो जाएगा देखें निलने की सोर जाता है मेरे होते आपको चिंता करने की कोई अवश्यक्त नहीं है यदि कौर्वो के पक्ष में युद्ध चाता देखा तो मात्र दो शड में ही मैं सारे युद्धाओं को समाप्त कर दूँगा मैं तुम्हारी शक्ती से परिचित हूँ पुत्र और ये भी जानता हूँ कि तुम्हारी हम में अनन्य भक्ती है किन्तु क्या प्रभू पुत्र आज शुक्ल फालगुन्द वादशी है आज की महिमा दुगनी हो जाती है किन्तु मुझे बताईए प्रभू मैं आपके दिये हर आदिश का पालंग करूँगा वत्स सुरुदे युद्ध से पूर्व चंडी एक बली चाहती है और बली उसी की चड़ाई जाएगी जो अतुलित बलशाली होगा इसमें चिंता किस बात की है प्रभू? चिंता इस बात की है वत्स कि इस पृत्वी पर तीन ही ऐसे वीर हैं जिनकी बली स्वीकार होगी मैं तुम यार जुन नारायन नारायन केशव बस इतनी सी बात है केशव क्या यही आपकी चिंता है तो हे जनारदन इस बली के लिए मैं अपने आपको प्रस्तुत करता हूं केशव अपने आपको तुम यह नहीं कर सकते पार्थ यह धर्म युद्ध है यदि एक भी पांडव कम हो जाएगा तो यह युद्ध धर्म युद्ध नहीं कहलाएगा पस एक ही मार्गशेश है मैं स्वयम ही अपना बलिदान दे देता हूं वैसे भी युद्ध ना करने की प्रतिग्या ली है मैंने एक सार्थ ही तो हूं तुम्हारा नहीं केशाफ नहीं प्रभू आप मेरे गुरू है श्रेश्ट है सभी तरह से जेश्ट है मेरे यह अधिकार सिर्फ मेरा है मेरा मुझे आग्या दीजिये प्रभू आपके चरणों की सौगन खाकर कहता हूं आपके ओ देश को पूरा करने के लिए मैं अपने शीष की बली देता हूं प्रभू ये कारे करने से मेरे वंश की कीर्थी बढ़ेगी ये सौभागे मैं अपने हादों से नहीं जाने दूगा प्रभू सोची मत प्रभू उठाइए ये शस्त्र और मेरे शीष को धड़ से अलग करके चंडी मा को बली चड़ाइए मैं ऐसा नहीं कर सकता यदि मैंने ऐसा किया तो ये बलीदान नहीं होगा फट्या होगी जब मैं स्वेच्छा से ये शीष आपको सौप रहा हूँ तो ये हत्या नहीं कहलाएगी धर्म ये कहता है वत्स कि बलीदानी स्वयम दान दे यदि मैं ऐसा करता हूँ तो वो हत्या ही कहलाएगी ना रायन ना रायन पुत्र घटोतकच अब युद्र का कोई विकल्प नहीं धर्म राज घटोतकच पुत्र बर्बरीक ने च्रिकिष्ण के कहने पे अपना शीष दान कर दिया कि उन्वानों की सत्यता की परिक्षा तो स्वयम वासुदेव ने लिया है इसमें तनिक भी संदे नहीं कि वे वान छण में पूरे युद्ध को समाप्त कर सकते हैं अर्थात इसका ताथ पर यह हुआ और हम बिना युद्ध के हार जाएंगे अरे भान जे तुम सदैव विप्रीथ ही क्यों सोचते हो क्यों ममा श्री दुश्रासन सत्ते ही तो कह रहा है अरे भान जे अभी अभी ग्यात हुआ है कि भीम के पौत्र बर्बरीक ने क्रिश्न के कहने पर अपना शीषदान कर दिया है अर्थात अर्थात भान जो बर्बरीक की मृत्यू हो चुकी है अब उसके युद्ध करने का प्रश्णी उद्पन नहीं होता भीम और पांडो सारे शोका कुलें अवशी इसमें भी क्रिश्न का कोई उदेश्य होगा पौत्र बर्बरीक पौत्र ये तूने क्या किया वासुदेव ये आपने उच्जद नहीं किया अब मैं हडिमब और मार्वी को क्या उत्तर दूँगा ये विश्वर ये तरी कैसी लीला है कौन सबाब किया था मैंने इससे तो अच्छा होता पुत्र बर्बरी से पहले मुझे ही पृत्तिवा जाती है कम से कम ये ये दुख तो नहीं सहसा परता ये आपने क्या क्या वास दें और इसके पीछे आपका क्या उत्तेश्य है बोले अच्छेश्व कि अगले जनम में जब पृत्वी पर धर्म की रक्षा के लिए युद होगा तब श्री कृष्ण की द्वारा इनहीं मोक्ष प्राप्थ होगा और वे ही इनकी मृत्यों का कारण बनेंगे इसलिए इसमें श्री कृष्ण का कोई दोश नहीं आपको श्री कृष्ण पर कोई दोश नहीं लगाना चाहिए हे केशो मुझे क्षिमा करें क्षिमा करें हे देवी ये एक भक्त का शीश है इसे अम्रित से सीचो और अजरामर बना दो प्रडाम प्रफु पुत्र बर्बरीक तुम्हारे त्याग साधना और तुम्हारे इस महान शीशदान ने तुम्हें नर से नर्श्रेष्ट बना दिया है तुम जैसा महात्मा केवल सृष्टी के कल्यान के लिए आता है आज मैं तुम्हें अपना वो नाम देता हूं जो माता यशोदा ने स्वयम मुझे दिया था शाम शाम नारायन नारायन और तुम्हें मैं अपनी सारी शक्ति भी प्रदान करता हूं ने ने कलीयुग में तुम्हें लोग शाम के नाम से पुकारेंगे जैश्री श्याम जैश्री श्याम चै श्री शाम अपनी इच्छा मुझे बताओ हे नारायन, हे श्री शाम, मेरी दो इच्छाएं हैं फ्रत्थम इच्छा, मेरी देह को आपके हाथ से अगनी मिले और मेरी दूसरी इच्छा, मैं महा भारत का युद्ध देखने आया था मैं वो देखना चाहता हूँ तुम्हारी दोनों इच्छाएं पूर्ण होगी वत्स तुम्हारे इस शीश का कभी अंत नहीं होगा इसे कभी थकेल ठाउ होग optimistic पुम्हारी अंज थकोष एसी किनन रजक क कर दीक अईग्हारी अंजर्ण था समस्टेयो кабा युम्हारी आग्जर्ण फई टें वे Panische आहाचारी थेम्हार death बिंद्धोर जब में झाल जाथ भुछा भुछा जालुफा लुछार साट草 संधरे कि दोड़ा लाई जगि हो दुछा लाई मिली के वा जए टीर तेहां को पराला। देहां करो edtitी चक्ट में प्र मुर territ है झाल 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 युद्ध में पांडवों की जीत हुई और कौर्वों की हार चारों और से पांडवों की जैजैकार सुनाई दे रही थी पांचों पांडविस युद्ध कश्रे स्वयम ही ले रहे थे मैंने धर्म की मर्यादा का पालन करते हुए युद्ध का संचालन किया और इसलिए हमें विजेश्री का प्रसाद मिला बड़े बहिया इस युद्ध के सबसे बड़े खल नायक तरियोधिन का वद्ध यदी माइना करता तो ये युद्ध कभी जीता नहीं जा सकता था मजले बएया यदी पिता माँ भीश्म बाणों की शया पर नहीं लेते होते तो विजेश्री हमसे को सो दूर होती किस बात पर इतना विवाद चल रहा है कृष्न तुम ही बताओ कि इस युद्ध में विजेश्री का मुकुट किसके शीश पे रखना चाहिए हो ये तो बड़ा बिकट प्रश्न है भीव भाईया इसका उतर मैं कैसे दे सकता हूँ मैं तो केवल पार्थ का सार्थी था लेकिन एक महान योधा है जिसने ये सारा युद्ध देखा है उस महादानी उस शीशदानी से अवश्य पूच सकते चले छुलिए नारायन नारायन प्रडाम प्रभू प्रडाम प्रभू शीशदानी तुमने महाभारत युद्ध देखा हाँ नारायन संपूर देखा तुम्हारे ये पांचों पितामा इस बात पर विवाद कर रहें पुत्र कि इस युद्ध में विजय किसके कारण प्राप्त होई सोच समझ कर उत्तर देना पौत्र ना जाने किस आधार पर आप सब अपने आपको इस युद्ध का नायक मान रहे हैं आप बड़े दादा धर्मराज युद्धिष्टेर आपने असत्ते भाषण करके अपने गुरू दुरौनाचारे का वद्ध कर दिया मेरे पितामा भीम आपने गदा युद्ध के नियमों का उलंगन करके दादा धुर्योधन का वद्ध किया गांडी धरी आप आपने तो युद्ध से पूर्वी गांडी फेक दिया था पितामा भीम को आपने शिखंडी का आश्रे लेकर बाड़ों की शय्या पर सुलाया दादा करण से आपके प्राणों की रख्षा के लिए मेरे पिता घटोधकच ने अपने प्राणों क्या होती दी नहीं आप मेंसे कोई भी नहीं है इस युद्ध का नायक इस युद्ध के एक ही माहनायक है मेरे गुरुदेव श्री कृष्ण मुझे तो पूरे युद्ध में गुरुदेव श्री कृष्ण और उनके सुदर्शन चक्र के सिवा और कुछ नहीं दिखाई दिया गुरुदेव श्री कृष्ण केवल दादा अर्जुन के सार्थी नहीं इस महायुद्ध के सार्थी थे क्रिश्ट केवल श्री क्रिश्ट के वासुदेव हे केशव हमें श्रमा कीजिए एहंकार विवेक का शत्रू होता है एक एशव युद्ध में यदि आप हमारे साथ न होते तो कदाभी हमें विजय प्राप्त न होती एश एशदानी इस युद्ध ने अन्याई कौरवों को दंड दिया पांडवों को हस्तिनापुर का राज्य दिया मानवता को शानती दी किन्तु इस युद्ध ने तुम्हें क्या दिया पुत्र? हे नारायन ये आप भली भाती जानते हैं मुझे अपने कर्म का कोई पुरसकार नहीं चाहिए भे निश्काम कर्मयोगी तुम्हारे कर्म का पुरसकार तो मैं तुम्हें दूँगा कलिऊग में तुम मेरे ही नाम से जाने जाओगे और मेरी सारी शक्तियां तुम में नहित होंगी जो भी मनुष्य तुम्हारी पूजा करेगा उसकी सारी मनो कामनाय पूर्ण होंगा मेरी लिए क्या आग्या है प्रभ्यूद? पुत्र कलियुक का प्रसार बढ़ते ही तुम खाटू नाम के स्थान पर प्रकट हो जालो वहां की भूमी अत्यंत पवित्र और पावन है घंडेला का राजा अत्यंत धर्मिक प्रवर्ति का है जब तक ये प्रित्वी है पुत्र जब तक सूर्य चंद्रमा है जब तक ये सारे नक्षत्र है तुम लोगों के लिए पूजनी और बंदनी होगे तुम्हारे शीश की पूजा होगी पुत्र तुम शाम नाम से जाने जाओगे और हारे का सहारा बनोगे ओम नमो भग्वते वासु देवाइ भीम जी ब्राता शिरी पांचाली तो अब सच मुझ तक चुकी है और बेरे अनुझ भी अब तुम मजले होने का करतवे निभाओ और जाकर देखो आस पास कोई चल की विवस्ता या विश्राम करने का उच्छे स्थान है या नहीं और हाँ शीगर लोटना भीम क्योंकि बारा बरस की बनवास की अवधी अब समाफ्थ होने को है और दुर्योधन के सैनिक हमें सियार की भाती सूंगते फिर रहे हैं जो आग्या ब्राता शिरी ये क्या कर रहे हो दिखने में तो भद्र और वेवार में चांडा लगते हो मूर्क बालक तुम्हारे माबापने शिक्षा नहीं दी तुम्हें बनो से कैसे बात करते हैं जाओ और अपने माता पिता से पूछ कर आओ कि इस ताल को गंदा करके तुम कौँसा अच्छा काम कर रहे हो जल गंदा नहीं करूँगा तो हाथ पैर कैसे धूँगा शीगरी इस ताल से निकलो इस ताल से मैं दीवी के स्नान के लिए जल लेता हूँ और तुम इससे गंदा कर रहे हो जल का उपयोग नहाने धोने और शरीर की गंदगी दूर करने के लिए होता है मंद बुद्धी वो जल बहती धारा का होता है जहां गंदगी रुकती नहीं ये ताल है नदी नहीं तुम यहाँ से निकलो अने था मैं अपनी सभ्यता की सीमा लांग जाऊँगा मैं नहीं जाऊँगा तो क्या कर लोगे अभी बताता हूँ मैं बच्चों पे हाथ नहीं उठाता किन्तु तुमने सारी सीमा तोड़ दी तो मैं तो सब बता से खानी पड़ेगी तुम क्या कर रहे हो प्रभू इसने पूजा का जल अपवेत्र किया है मैं ऐसे दंड दूँगा ऐसा मत परोवत्स यह माहबली भीम तुम्हारे दादा है मेरे दादा श्री भीम हाँ मुझे शमा कीजिए दादा श्री मुझे शमा कीजिए तुम मेरे पोत्र हो मेरे गटोत कच के पुत्र हाँ हाँ दादा श्री मुझसे अंजाने में ऐसा अपराध हुआ है जिसकी कोई शमा नहीं नहीं पोत्र नहीं भूल मुझसे भी हुई है मैंने भी बड़े होने का कोई अच्छा परिचे नहीं दिया मेरे लिए मात्र जल था और तुमारे लिए पूजा का स्थाल इसलिए भूल जाओ जो भी हुआ कैसे भूल जाओ दादा श्री मैंने अपनी शक्ती का दुरूपयोग किया वो भी अपने दादा श्री पर मुझे इसके लिए अपने आपको दंड देना होगा नहीं पौत्र नहीं मैंने तुमारा बाले काल नहीं देखा हर पौत्र बाले काल में अपने दादा पे हाथ उठाता है मन मेला न करो पौत्र हमारा मिलना शायद इसी प्रकार लिखा था आगे लिये भीम तुमने आने में बहुत विलम कर दिया और ये ब्राता शिरी ये बर्बरीक है मौर्वी और गटोतकच का पुत्रा और बर्बरीक ये तुमारे बड़े दादा युदिस्थर प्रडाम दादा अर्जुन प्रडाम नकल सहदेव और तुमारी दादी द्रॉपवी प्रडाम दादी श्री आईश मार भबाबरीक बड़ा सुन्दर नाम है सुन्दरता के साथ साथ ये अद्बुत शक्ति शाली भी है और जानते हो दुरॉपवी इसने मुझे मल्युद में प्रास्त किया ये बालक आपको हाँ दुरॉपवी ये यहाँ वन में सिद्धियां प्राप्त करने आया था और मेरी इससे भेट होगे पुत्र बर्बरिक तुम्हारी दादी श्री ही डिमबा माता श्री और पिता श्री कैसे है दादा श्री जब से मैं श्री कृष्ण से शिक्षा प्राप्त करके निकला हो तब से उनके दर्शन नहीं हुए लेकिन ये विदित है कि वो सदेव प्रिताशी और आप सब की चिंता में लगी रहती है गोड़ी के टापों की आवास रताशे लगता है दुरियोधन के सैनिक हमें ढूड़ते हुए यहां तक आप पहुचे है हमारा वनवास तो समाथ हो चुका है अब हमारा अज्यातवास शुरू हो रहा है कदाची तुमारा कथल सकते है हर्जुन और यदि उन्होंने हमें ढूड़ निकाला तो एक बार फिर हमें बारा बरस का बनवास और एक बरस का अज्यातवास सेहना होगा वो आपको नहीं ढूण पाएंगे दादा श्री ये बरबरीक आपके पोत्र का वचन है आखे खोलो पूत्र प्रणाम प्रभू कल्यान हो हम तुमारी अराधना से अती प्रसन है पूत्र कहो क्या पर मागना चाहते हो प्रभू प्रथा में इच्छा थी कि आपके दर्शन हो वो अब पूर्ण हुई और दूसरी मैं ऐसी शक्ती चाहता हूँ प्रभू जिस्से में दुर्बल और निसाहाई लोगों की रक्षा कर सकूँ इन्हें स्विकार करो पुत्र ये बाण बहुत अचूप बाण है पहला बाण छोड़ने से तुम युद्धुभूबी में जिनका भी वत करने की काम ना करोगे ये बाण उनके शरीर पर मृत्यू चिन्ह बनातेगा तूसरे बाण के चलने से जिन जिन के शरीरों पर मृत्यू चिन्ह बने है ये उनका वत करतेगा तथा तीसरा बाण समस्थ स्रिष्टी का विनाश करतेगा किन्तु ध्यान रहे पुत्र इन बाणों का कभी दुरुप योग मत करना स्वरन रहे तुम सदैव दुर्बन का साहत होगे हारे का सहारा बनोगे जो आग्या प्रभू बर्बरिक को प्रलैवाली शक्ती मिल गई इन तीन बाणों की साहता से वो विश्व भर की सेना को अकेले समाप कर सकता था पांडव दुरोपदी के साथ अपना एक वर्ष का अग्यातवास पूरा करने महराज विराट की राजधानी पहुँच गए दुरोपदी शेलिंद्री बन गई और उसे महरानी सुदेशना ने अपनी सेवा में रख लिया युदिश्टर विराट नरेश के विशेश शेवक हो गए भीमरसोया बन गए अरजुन ने विराट पुत्री उत्तरा को नित्त की शिक्षा दी नकुल अश्वशाला की देखभाल करने लगे और सहदेव ने चरवाहे का कार्य किया अग्यातवास सबाप्त होते ही पांडवों का दूद बनकर श्रीक्रेशन कौर्वों के पास गए परन्तु दुरियोधन ने उनकी बात नहीं मानी युद्ध होगा बड़े भाईया अवश्य होगा युद्ध को टालने का मेरा अंतिम प्रयास मेरा शान्ती प्रस्ताव विफल हो गया मामा शकुनी के द्यूद के पासे अब जुए की विसाथ से निकल कर नरसंगार का अंद्रित्य कर रहे है हस्तिनापूर नरेश धृतराष्ट ने नेत्रहींता को अपना रक्षा कवच बना लिया है और पुत्रमोह के कारण वो अपना राजधर्म भूल चुके है मैंने आप पांडवों के लिए केवल पांच गाउं मांगे थे किन्तु दुर्योधन ने कहा कि पांच गाउं तो क्या वो सुई की नोक के बराबर भूमी भी नहीं देगा हे केशव सत्ता और शक्ति के मद में चूर अनुज दुर्योधन चाहे कुछ भी कहे किन्तु पांडवों की ओर से अंतिम निर्णय लेने का अधिकार मैं आपको सुखता हूं माध हूँ प्रश्न अब केवल न्याई संगत अधिकार का नहीं है महाराज अप्रश्न है धर्म का और मैं तो सदैव धर्म के हित की बात करूँगा और यही कहूंगा कि हे सर्वशेष्ट धनुर्धर उठाओ अपना गांडीव हे गदाधारी भीम उठाइए अपनी गदा हे धर्मराज युदिष्ठिर उठाइए धर्म की धजा जब जब राजनीति करने वाले लोग असमवे दन्शील होंगे तब तब शस्त्र उठेगा यह युद्ध होगा सत्य और असत्य का न्याय और अन्याय का धर्म और धर्म का इसलिए यह धर्म युद्ध है जिसके लिए धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्र चुना देया है अर्थात ये युद्ध तो होगा ना वासुदे निस्संदे है पांचाली हे मधुसुदन अंतिम सास लेती मेरी प्रतिशोत की ज्वाला को आपने पुढ़ जिवित किया है हे नरस्रेश्ट ये आपका वचन है आश्वासन मात्र नहीं नारी के सम्मान को तार-तार होते देखा है आपने हे दी ननात आपने मेरी लाज ढगी इन खुले केशों के साथ यदि मैं चिता तक जाती तो मेरा स्थान नरक में निश्चित था कृष्णे तुमारे रूप में समस्त नारी जाती का आपमान करने वालों को चिता भी नहीं मिलेगी उनके शवों पर विलाप करने वाला कोई नहीं होगा होंगे केवल किद कुमार बर्बरे की दादी श्री बर्बरे दादी श्री मुझे लगा कि आप मुझे याद कर रही हैं सो में यहां चला आया बैट जा पूत्र बर्बरे विधात ने तो मेरे भाग में प्रतिक्षा ही लिग दी है कभी अपनों कि प्रतिक्षा के उम्मर भर टेरे दादे के प्रतिक्षा और अब तेरी प्रतिक्षा लागे दादी श्री आपकी यहीं प्रतिक्षा तो आपके अपनों की शक्ति आए आपने जिस कारे के लिए गुरुदेव श्री कृष्णे के पास भेजा था, उनके मार्क दर्शन में वो पूर्ड हुआ आज आपके बरबरीक को संसार की बड़ी से बड़ी शक्ती भी चुनौती नहीं दे सकती पुत्र बरबरीक? प्रडाम माते अयूश मानभव पुत्र क्या तुम्हें मेरी सुद्ध कभी नहीं आई? मैं देन रात तुम्हारे ही जिन्ता में थी आप मेरी जननी है ऐसा हो सकता है कि मैं अपनी जननी को भूल जाओ? आप, दादी, तथा पिता श्री, सब मेरे हिर्दाय में बसे हुए है पुत्र, जिस कारे है तु, पासुदेव ने तुम्हें एक गुप्ट शेत्र भेजा था, वो पून हुआ? हाँ माते, गुरुदेव के आशिरवात से देवी ने प्रकाठ होकर मुझे सिध्या प्रदान की धन्य है माता दादी, वन में मेरी दादा श्री, दादी द्रौपती, तथा समस्त पांड़कों से भेट हुई अच्छा, तो तुम्हें उनके दर्शन प्राप्त हुए? हाँ दादी श्री, वो कह रहे थे कि उनका अग्यातवास चल रहा है यदि किसी नोंने देख लिया, तो उन्हें फिर से वनवास जाना पड़ेगा हाँ पुत्र, अग्यातवास के पस्चात भी काउरों ने पांड़ों को नहीं स्विकरा मैं समझा नहीं दादी श्री राजपाट की लड़ाई में पांड़ों काउरों में लड़ाई छिड़ गई है चल बल काउरों का धर्म है, पांड़ों का सत्याहिंसा कर्म है कृष्ण शांति दूद बनकर मध्यता करने गए किन्तु दुर्योधन ने उनकी एक न सुनी ये तो अन्याय है युद्धि की तयारी हो चुकी है इधर केवल पांच पांड़, तेरे पिता और स्रीकृष्ण है निश्चित रुप से विजए कौरों की होगी क्योंकि उनके पास तो अपार सेना है मेरे होते ऐसा कतापी नहीं हो सकता यदि कौरों सारे विश्व से एक विशाल सेना भी इखटी कर ले उनके पास मेरे इन बाड़ों का सामना करने का साहस नहीं है पुत्र, तू अभी एक बालक है इतने बड़े युद्धाओं के समक्ष, तू अकेला क्या कर सकेगा? माते, भगवान शिव से मुझे शक्तिया प्राप्ट हुई है वर्दान के स्वरूप मेरे पास तीन अमोग बाड़ हैं जो किसी भी शत्रों को एक पल में समाप्त कर सकते हैं मुझे युद्ध शेत्र में जाने की आग्या दीजिए माताश्री किन्तू पुत्र? मुझे वल हाने वाले पक्ष के लिए चलेंगे पुत्र मौर्वी, इसे मत रोको आज पांडव कुल को इसकी अवशक्ता है जाओ पुत्र, युद्ध जीत कराओ और इतिहास बनाओ सदा हारे का सहरा बनाओ युवख, पता नहीं तुम मित्र हो या श्यत्रू किन्तू वीर्था तुम्हारे अंग-अंग से छलकती दिखाई पड़ती है तुम यहां किस पक्ष को अपने समर्थन देने आया हो? मैंने कोई निर्डाय नहीं लिया है इस समय तो मैं युद्ध को निकट से देखने की अनुमती लेने आया हूँ वो तो तुम्हें सरलता से प्राप्त हो जाएगी युवख ये धर्म युद्ध है कोई भी युद्धा बिना दबाओ के किसी भी पक्ष को अपना समर्थन दे सकता है विचार करने की बाद तो मात्र ये है कि कौन सा पक्ष धर्म, कौन सा अधर्म की ओर है सुना है इस युद्ध में इतने महारती इकठा हो रहे हैं जो पहले कभी नहीं हुए सत्य है युवख केवल ये बताओ कि तुम अपना समर्थन किस पक्ष को दोगे मैं तो सदेव निर्बल के पक्ष में हूँ मैं पराजित का मित्र हूँ ये दैव विगुड है मानवी नहीं तुहारी सेना कहा है युवख मैं स्वयम एक सेना हूँ मैं अकेला ही युद्ध करके किसी भी सेना को परास्त कर सकता हूँ तुम्हारा व्यक्तित विचित्र है युवख सक्थ तो प्रदर्शन के पश्चाथी सी दोता है मैं दुर्पद पुत्र धिश्ट दुम्ने पांडो सेना का प्रधान सेना पती तुम्हें अपने शेत्र से युद्ध देखने का निमंत्र देता हूँ धन्यवाद मुझे पांडव पक्स से यहीं अपेक्षा थी दुर्योधन ने अपनी सेना के महारथियों से प्रश्न किया है कि उनमें से कौन कितने दिनों में सेना समेथ पांडवों का वदगर सकता है पितामाभीश्म और कृपाचार्य ने एक मास दुर्णाचारय ने पंदरा दिन, अश्वत थामाने दस दिन, तथा कर्ण ने छे दिनों में युद्ध की समाप्ती की घोशना की है केशो, आपका तात्परी क्या है? यही प्रश्न मैं आप सबसे करना चाहता हूँ कि आप में से कौन कितने दिनों में समस्त कौरव सेना को नश्ट कर सकता है वसुदेव पितामाभीश्म और अन्य महारतियों का युद्ध से पहले ही विजय की घोशना करना नेरा धार है और हमारे शिवर में ऐसे ऐसे युद्धा हैं जिन्होंने कभी पराजय का स्वाद नहीं चखा और यदि चाहें तो अकेली सारे कुरु सेना का डाश कर सकते हैं और है वसुदेव जहां स्वयम आप हैं वहां पराजय का तो प्रश्णी नहीं उठता है और फिर भी अगर चित की शांती के लिए आप जानना चाहते हैं तो सन्ये वसुदेव महादेव की सौगंद जब मेरे वाणों की वर्शा होगी तो अगनी बरसेगी और वो अगनी कुरु सेना और सेनापतियों को यू जलाकर भसम कर देगी जैसे गृषम रितू सुखिवी घास को जलाकर राप कर देती है महाराज एक विचितर युवक आया है उसकी बातों में बड़बोलापन है किन्तो उसके मुखमंडल पर छलगता आत्म विश्वास उसकी कही गई इस बात को सत्य साबित करता है वो कहता है कि मैं अकेले ही युद्शेत्र में समस्त सेना को समाप्त कर सकता हूँ ये तो किसी पागल का प्रलाप लगता है नहीं बात यो वक है यो दिकी बात करता है चल कर देख तो लो उसे यो वक है गुरुदेव आप सुरुदे प्रडाम प्रभू आयुश्मान भाव पुत्र ये तुम्हारे दादाश्री अर्जुन है हाँ गुप्त शेत्र में हम अल्प समय के लिए मिले थे प्रडाम दादाश्री विजैई भाव पौत्र गुरुदेव मुझे युद्ध की सूचना मिली और मैं चला आया हावत्स युद्ध की घोशना हो चुकी है अब हमें अपने पक्ष की शक्ति का विस्तार करना होगा गुरुदेव अब आपको चिंता करने की क्या विशक्ता है आपका शिश्य सिद्ध शेत्र से सिध्या प्राप करके लोटा है मैं अकेला ही समस्त कौरफ सिना को समाप्त कर सकता हूँ गुरुदेव यह मेरी साधना का प्रसाद जो मुझे देवी से धंविका और भगवान शिव ने दिये हैं इन बानों की विशेष्टा क्या है पुत्र पहला बार जब चलेगा तो जिन लोगों के वद की मैं काम ना करूंगा यह उन पर मित्यू चिन बना देगा पात्र यह कुछ अतिशोक्ति नहीं लगती है झाल मित्जा यह कुछ इस व्रक्ष के सारे पत्ते मेरे लक्ष पर हैं गुरुदेव गुरुदेव पहले बार ने अपना कारे पूरा कर दिया उत्र तुम्हें विश्वास है कि सारे पत्तों पर पर चिन लग गए हैं हाँ गुरुदेव गुरुदेव अब मेरे दूसरे बार को छोड़ने से जितने पत्तों पर चिन है वो भूमी पर गिर जाएंगे और तीसरा बान तो प्रले के समान है यदि मैंने इसका प्रियोग किया तो सारी सिर्ष्टी का विनाश हो जाएगा मैं इसका प्रियोग कभी नहीं करूँगा रुग जाओ पौत्र अब मुझे पूर्ण विश्वास है कि इस माहा युद में हम पांटव दुर्बल नहीं हो सकते दुर्बल तो अब कौरव लगते हैं ऐसा मत कहिए दादा श्री अनेथा अनर्थ हो जाएगा क्या अनर्थ होगा पुत्र गुरुदेव मैंने देवी सिद्ध अमरिका तथा भगवान शिव को वचन दिया है कि युद्ध में जो पक्ष कम्जोर सिद्ध होगा मैं उसकी और से युद्ध करूँगा तो इसका हर्त ये हुआ पौत्र के बीच युद्ध में भी आप हमारी शत्रु का पक्ष ले सकते हो हाँ दादा श्री यदि युद्ध में कौरव पक्ष कम्जोर सिद्ध हुआ तो देवी को दिये वचन के अनुसार मुझे उनकी और से ही युद्ध करना पड़ेगा चलो पार्थ विश्राम कर लो शमा करें कौरव देव मैंने निड़ाय लिया है कि युद्ध शेत्र से बाहर रहकर ही युद्ध देखूँगा चलो पार्थ हे खेशन हे जनादन इस युद्ध में तो हमारी विजय निश्चित है निश्चन्दे किन्त जो मैं अभी सुनकर आ रहा हूं उसका आर्थ यह है कि पहले हमें पराजय की सीमा तक पहुंचना होगा और पराजय का आर्थ है है पांडवों में से दो तीन के मृत्यों और पांडव सेना का विनाश पराजय को मैं कुछ समझा नहीं किशा पार्थ यदि हम कौरव सेना का नाश कर दें और विजय की ओर चलें तो बरबरीक अपने दो ही बानों से अपने विजय उल्लास को पराजय में बदल देगा कि तो आप क्या करें तुम ही मताव मित्र क्या सच्मच बरबरी के बान चमतकारी होंगे अवश्य मित्र यदि वो वान महादेव ने स्वयम बरबरीक को दिये हैं तो निश्च थी वो जमतकारी होंगे बरबरीक को युद्ध से हाटाना होगा अन्यथा ये युद्ध की दिशा बदल देगा ये धर्म युद्ध है धर्म को बचाने है तु अब यही एक विकल्वशेश है हुआ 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 है प्रणाम गुरुदेव प्रणाम दादाश्री अयुष्मान भावा प्रभु आप शांत क्यों है क्या चिंता है आपको पुत्र कल से युद्ध शुरू हो जाएगा देखें निलने की सोर जाता है मेरे होते आपको चिंता करने की कोई अवश्यक्त नहीं है यदि कौर्वो की पक्ष में युद्ध जाता दिखा तो मात्र दो शड़ में ही मैं सारी युद्धाओं को समाप्त कर दूंगा मैं तुम्हारी शक्ति से परिचित हो पुत्र और ये भी जानता हूं कि तुम्हारी हम में अनन्य भक्ती है किंतु किंतु क्या प्रभू पुत्र आज शुक्ल फालगुंद वादशी है आज की महिमा दुगनी हो जाती है किन्तू मुझे बताईए प्रभू मैं आपके दिये हर आदिश का पालंग करूँगा वत्स सुरुदे युद्ध से पूर्व चंडी एक बली चाहती है और बली उसी की चड़ाई जाएगी जो अतुलित बलशाली होगा इसमें चिन्ता किस बात की है प्रभू? चिन्ता इस बात की है वत्स कि इस पृत्वी पर तीन ही ऐसे वीर हैं जिनकी बली स्वीकार होगी मैं तुम यार जुन नारायन, नारायन केशव बस एकनी सी बात है केशव क्या यही आपकी चिन्ता है तो है जनारदन इस बली के लिए मैं अपने आपको प्रस्तुत करता हूँ केशव अपने आपको तुम यह नहीं कर सकते पार्थ यह धर्म युद्ध है यदि एक भी पांडव कम हो जाएगा तो यह युद्ध धर्म युद्ध नहीं कहलाएगा बस एक ही मार्गशेश है मैं स्वयम ही अपना बलिदान दे देता हूँ वैसे भी युद्ध ना करने की प्रतिग्या ली है मैंने एक सार्थ ही तो हूँ तुमारा नहीं केशव नहीं प्रभू आप मेरे गुरु है श्रेष्ठ है सभी तरह से जेश्ट है मेरे ये अधिकार सिर्फ मेरा है मेरा मुझे आग्या दीजिये प्रभू आपके चरणों की सौगन खाकर कहता हूँ आपके ओदेश को पूरा करने के लिए मैं अपने शीष की बली देता हूँ प्रभू ये कारे करने से मेरे वन्ष की कीर्थी बढ़ेगी ये सौभागे मैं अपने हाथ उसे नहीं जाने दूगा प्रभू सोची मत प्रभू उठाए ये शस्त्र और मेरे शीष को धर से अलग करके चंडी मा को बली चड़ाएए मैं ऐसा नहीं कर सकता यदी मैंने ऐसा किया तो ये बलिदान नहीं होगा हट्या होगी जब मैं सुच्छा से ये शीष आपको सौप रहा हूँ तो ये हट्या नहीं कहलाएगी दर्म ये कहता है वत्स कि बलिदानी स्वयम दान दे यदि मैं ऐसा करता हूँ तो वो हत्या ही कहलाएगी नारायण नारायण पुत्र घटोतकच अब युद्र का कोई विकल्प नहीं भैमराज घटोतकच पुत्र बर्बरीक ने च्री किष्ण के कहने पे अपना शीषदान कर दिया कि उन्वानों की सत्यता की परिक्षा तो स्वयम वासुदेव ने लिया है इसमें तनिक भी संदे नहीं कि वे वान छण में पूरे युद्ध को समाप्त कर सकते हैं अर्थात इसका ताथ पर यह हुआ और हम बिना युद्ध के हार जाएंगे अरे भांजे तुम सदैव विप्रीथ ही क्यों सोचते हो क्यों ममा श्री दुशासन सत्ते ही तो कह रहा है अरे भांजे अभी अभी ग्यात हुआ है कि भीम के पौत्र बर्बरीक ने क्रिश्न के कहने पर अपना शीषदान कर दिया है अर्थात अर्थात भांजेओ बर्बरीक की मृत्यू हो चुकी है अब उसके युद्ध करने का प्रश्न ही उत्पन नहीं होता भीम और पांडो सारे शोका कुल है अवश्ची इसमें भी क्रिश्न का कोई उदेश्य होगा पौत्र बर्बरीक पौत्र ये तूने क्या किया वासुदेव ये आपने उच्जद नहीं किया अब मैं हेडिंबा और मौरवी को क्या उत्तर दूँगा ये तरी कैसी लीला है कौन सबाप किया था मैने इससे तो अच्छा होता पुत्र बर्बरीक से पहले मुझे ही पृत्युआ जाती है कब से कब ये ये दुख तो नहीं सहसा परता है ये आपने क्या क्या वासुदे और इसके पीछे आपका क्या उत्देश्य है बोलें नकेश्यों कि भगवान श्री कृष्ण ने महाबली परबरिक से ये शीष्टान किस कारण मांगा मैं बता दी हूं प्रह्मदेव द्वारा घमंड करने पर इन्हें ये श्राप दिया गया कि अगले जनम में जब प्रित्वी पर धर्म की रक्षा के लिए युद होगा तब श्री कृष्ण के द्वारा इन्हें मोक्ष प्राप्थ होगा और वे ही इनकी मृत्यों का कारण बनेंगे इसलिए इसमें श्री कृष्ण का कोई दोश नहीं आपको श्री कृष्ण पर कोई दोश नहीं लगाना चाहिए हे केशो मुझे क्षिमा करें क्षिमा करें हे देवी ये एक भक्त का शीश है इसे अम्रित से सीचो और अजरामर बना दो प्रडाम प्रभू कीरतीमान भव पुत्र बर्बरीक तुम्हारे त्याग साधना और तुम्हारे इस महान शीशदान ने तुम्हें नर से नर श्रेष्ट बना दिया है तुम जैसा महात्मा केवल सरिष्टी के कल्यान के लिए आता है आज मैं तुम्हें अपना वो नाम देता हूँ अपनी इच्छा मुझे बताओ हे नारायन हे श्याम मेरी दो इच्छाएं है प्रथम इच्छा मेरी देह को आपके हाथ से अगनी मिले और मेरी दूसरी इच्छा मैं महा भारत का युद्ध देखने आया था मैं वो देखना चाहता हूँ तुम्हारी दोनों इच्छाएं पूर्ण होंगी वत्स तुम्हारे इस शीश का कभी अंत नहीं होगा झाल प्रुम्हारी आया प्रुम्हारी झाल अए थाल झाल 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 कुरुक्षेत्र के युद्ध में पांडवों की जीत हुई और कौर्वों की हार चारों और से पांडवों की जैजैकार सुनाई दे रही थी। झाल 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 यूद्ध में विज़ेत्र के युद्ध में विजशीरी का मुकुट किसके शीश पे रखना चाहिए। ये तो बड़ा बिकट प्रश्ण है भीम भाया इसका उतर मैं केसे दे सकता हूँ मैं तो केवल पार्थ का सार्थी था लेकिन एक महान योध्धा है जिसने ये सारा युध्ध देखा है उस महादानी उस शीशदानी से अवश्य पूच सकते चले नारायन नारायन प्रडाम प्रभु एशीशदानी तुमने महाभारत युध्ध देखा हाँ नारायन संपूर देखा है तुम्हारे ये पांचो पितामा इस बात पर विवाद कर रहे है पूत्र कि इस युध्ध में विजय किसके कारण प्राप्त होई सोच समझ कर उत्तर देना पौत्र ना जाने किस आधार पर आप सब अपने आपको इस युध्ध का नायक मान रहे हैं आप बड़े दादा धर्मराज युधिष्टेर आपने असत्ते भाषण करके अपने गुरू दुरौनाचारा का वद्ध कर दिया मेरे पितामा भीम आपने गदा युध्ध के नियमों का उलंगन करके दादा दुर्योदन का वद्ध किया गांडी धरी आप आपने तो युध्ध से पूर्वी गांडी फेक दिया था पितामा भीश्मु को आपने शिखंडी का आश्रे लेकर बाड़ों की शय्या पर सुलाया दादा करण से आपके प्राणों की रख्षा के लिए मेरे पिता घटोदकच ने अपने प्राणों क्या होती दी नहीं, आप मेंसे कोई भी नहीं है इस युद्ध का नायक, इस युद्ध के एक ही महा नायक है मेरे गुरुदेव श्री कृष्ण मुझे तो पूरे युद्ध में गुरुदेव श्री कृष्ण और उनके सुदर्शन चक्र के सिवा और कुछ नहीं दिखाई दिया गुरुदेव श्री कृष्णे केवन दादा अर्जुन के सार्थी नहीं, इस महायुद्ध के सार्थी थे, कृष्ण, केवन श्री कृष्ण ए वासुदेव, हे केशव, हमें श्रमा कीजिए, एहंकार विवेक का शत्रू होता है एक एशव, युद्ध में यदि आप हमारे साथ न होते, तो कदाभी हमें विजय प्राप्त न होती ए शीषदानी, इस युद्ध ने अन्याई कौरवों को दंड दिया, पांडवों को हस्तिनापुर का राज्य दिया, मानवता को शान्ती दी किन्तु इस युद्ध ने तुम्हें क्या दिया, पुत्र? हे नारायन, ये आप भली भाती जानते हैं, मुझे अपने कर्म का कोई पुरसकार नहीं चाहिए भे निश्काम कर्मयोगी, तुम्हारे कर्म का पुरसकार तो मैं तुम्हें दूँगा कलियुग में तुम मेरे ही नाम से जाने जाओगे और मेरी सारी शक्तियां तुम में नहित होंगी जो भी मनुष्य तुम्हारी पूजा करेगा, उसकी सारी मनो कामनाएं पूर्ण हो मेरी लिए क्या आग्या है प्रभू? पुत्र कलियुग का प्रसार बढ़ते ही तुम खाटू नाम के स्थान पर प्रकट हो जाने वहां की भूमी अत्यंत पवित्र और पावन है घंडेला का राजा अत्यंत धार्मिक प्रवर्ति का है जब तक ये प्रित्वी है पुत्र जब तक सूर्य चंद्रमा है जब तक ये सारे नक्षत्र है तुम लोगों के लिए पूजनी और बंदनी होगे तुम्हारे शीश की पूजा होगी पुत्र तुम शाम नाम से जाने जाओगे और हारे का सहारा बनोगे ओम नमो भगवते वासुदेवाई भीम जी प्राता शिरी पांचाली तो अब सच मुझ तक चुकी है और बेरे आनुज भी अब तुम मजले होने का करतवे निभाओ और जाकर देखो आस पास कोई जल की विवस्ता या विश्राम करने का उच्चे स्थान है या नहीं और हाँ शिग्र लोटना भीम क्योंकि बारा बरस की बनवास की अवधी अब समाफ्थ होने को है और दुर्योधन के सैनिक हमें सियार की भाती सूंगते फिर रहे है जो आग्या ब्राता शिरी ये क्या कर रहे हो देखने में तो भद्र और व्यवार में चांडा लगते हो मूर्क बालक तुम्हारे माबापने शिक्षा नहीं दी तुम्हें बढ़ो से कैसे बात करते हैं जाओ और अपने माता पिता से पूछ कर आओ कि इस ताल को गंदा करके तुम को अच्छा काम कर रहे हो जल गंदा नहीं करूँगा तो हाथ पैर कैसे धूँगा शीग्री इस ताल से निकलो इस ताल से मैं दीवी के स्नान के लिए जल लेता हूँ और तुम इससे गंदा कर रहे हो जल का उपयोग नहाने धोने और शरीर की गंदगी दूर करने के लिए होता है मन्द बुद्धी वो जल बहती धारा का होता है जहां गंदगी रुकती नहीं ये ताल है नदी नहीं तुम यहाँ से निकलो अने था मैं अपनी सभ्वेता की सीमा लांग जाओंगा मैं नहीं जाओंगा तो क्या कर लोगे अभी बताता हूँ मैं बच्चों पे हाट नहीं उठाता किन्तु तुमने सारी सीमा तोड़ दी तो मैं तो सभ्वेता से खाने ही पड़ेगी कहरो वट्स ये तुम क्या कर रहे हो प्रभू इसने पूजा का जला पवेतर किया है मैं इसे दंड दूँगा ऐसा मत पुरोबच ये माहवली भीम तुम्हारे दादा है मेरे दादा श्री भीम हाँ पुत्र मुझे शमा कीजिए दादा श्री मुझे शमा कीजिए तुम मेरे पौत्र हो मेरे गटूत कच के पुत्र हाँ दादा श्री मुझसे अंजाने में ऐसा अपराध हुआ है जिसकी कोई शमा नहीं नहीं पौत्र नहीं भूल मुझसे भी हुई है मैंने भी बड़े होने का कोई अच्छा परिचे नहीं दिया मेरे लिए मात्र जल था और तुमारे लिए पूजा का स्थाल इसलिए भूल जाओ जो भी हुआ कैसे भूल जाओ दादा श्री मैंने अपनी शक्ती का दुरूपियो किया वो भी अपने दादा श्री पर मुझे इसके लिए अपने आपको दंड देना होगा नहीं पौत्र नहीं मैंने तुमारा बाले काल नहीं देखा हर पौत्र बाले काल में अपने दादा पे हाथ उटाता है मन मेला न करो पौत्र हमारा मिलना शायद इसी प्रकार लिखा था आगे प्रिये भीम तुमने आने में बहुत विलम कर दिया और ये ब्रादा शिरी ये बर्बरीक है मौरवी और गटोतकच का पुत्र और बर्बरीक ये तुमारे बड़े दादा युदिस्थर दादा अर्जुन नकल सहदेव और तुमारी दादी द्रॉपवी प्रड़ाम दादी शिरी आईश्मार भगा बर्बरीक बड़ा सुंदर नाम है सुंदरता के साथ साथ ये अद्बुत शक्ति शाली भी है और जानते हो द्रॉपवी इसने मुझे मल युद में प्रास्त किया ये बालक आपको हाँ ध्रॉप्ति ये यहां वान में सिद्धियां प्राप्त करने आया था और मेरी इससे भेट होगे पुत्र बर्बरीक तुम्हारी दादी श्री हेडिंबा माता श्री और पिता श्री कैसे हैं? दादा श्री जबसे मैं श्री कृष्ण से शिक्षा प्राप्त करके निकला हो तब से उनके दर्शन नहीं हुए लेकिन ये विदित है कि वो सदेव पिता श्री और आप सब की चिंता में लगी रहती है गोड़ी के टापों की आवास भाता श्री लगता है दुरियोधन के सेनिक हमें ढूंडते हुए यहां तक आप पहुचे है हमारा बनवास तो समाथ हो चुका है अब हमारा अग्यातवास चुरू हो रहा है कदाची तुमारा कतन सकते हर्जुन और यदि उन्होंने हमें ढूंड निकाला तो एक बार फिर हमें बारा बरस का बनवास और एक बरस का अग्यातवास सहना होगा वो आपको नहीं ढूंड पाएंगे दादा श्री ये बर्बरीक आपके पौत्र का वचन है आखे खोलो पूत्र प्रडाम प्रभू कल्यान हो हम तुमारी अराधना से अती प्रसन है पुत्र कहो क्या परमागना चाहते हो प्रभू प्रथा में इच्छा थी कि आपके दर्शन हो वो अब पूर्ण हुई और दूसरी मैं ऐसी शक्ती चाहता हूँ प्रभू जिस्से में दुर्बल और निसाहाय लोगों की रक्षा कर सकूँ इन्हें स्विकार करो पुत्र ये बाण बहुत अचूप बाण है पहला बाण छोड़ने से तुम युद्ध भूबी में जिनका भी वद्ध करने की काम न करोगे ये बाण उनके शरीर पर मृत्यू चिन्ह बना देगा तूसरे बाण के चलने से जिन जिन के शरीरों पर मृत्यू चिन्ह बने है ये उनका वद्ध कर देगा तथा तीसरा बाण समस्त स्रिष्टी का विनाश कर देगा किन्तु ध्यान रहे पुत्र इन बाणों का कभी दुरुपयोग मत करना स्वनन रहे तुम सदैव दुर्भल का साथ दोगे हारे का सहारा बनोगे जो आग्या प्रभु बरबरिक को प्रलय वाली शक्ती मिल गई इन तीन बाणों की साहिता से वो विश्व भर की सेना को अकेले समाप कर सकता था पांडव दुरुपदी के साथ अपना एक वर्ष का ग्यातवाच पूरा करने महराज विराट की राजधानी पहुँच गए दुरुपदी शेलिंदरी बन गई और उसे महराणी सुदेशना ने अपनी सेवा में रख लिया युदिष्टर विराट नरेश के विशेश शेवक हो गए भीम्रसोया बन गए अर्जुन ने विराट पुत्री उत्तरा को नित्त की शिक्षा दी नकुल अश्वशाला की देखभाल करने लगे और सहदेव ने चरवाहे का कार्य किया अग्यातवाज समाप्थ होते ही पांडवों का दूद बनकर श्री क्रिशन कौरवों के पास गए परंतु दुरियोधन ने उनकी बात नहीं मानी युद्ध होगा बड़े भाईया अवश्य होगा युद्ध को टालने का मेरा अंतिम प्रयास मेरा शांती प्रस्ताव विफल हो गया मामा शकुनी के द्यूद के पासे अब जुए की विसाथ से निकल कर नर संगार का न्रित्य कर रहे है हस्तिनापूर नरेश ध्रतराष्ट्र ने नेत्रहींता को अपना रक्षा कवच बना लिया है और पुत्रमोह के कारण वो अपना राजधर्म भूल चुके है मैंने आप पांड़वों के लिए केवल पांच गाउं मांगे थे किन्तु दुरियोधन ने कहा कि पांच गाउं तो क्या वो सुई की नोक के बराबर भूमी भी नहीं देगा हे केशव सत्ता और शक्ति के मद में चूर अनुज दुरियोधन चाहे कुछ भी कहे किन्तु पांड़वों की ओर से अंतिम नर्णय लेने का अधिकार मैं आपको सुफ्त ओमाद हूँ प्रशन अब केवल न्याई संगत अधिकार का नहीं है महराज अब प्रशन है धर्म का और मैं तो सदैव धर्म के हित की बात करूँगा और यही कहूंगा कि हे सर्वशेष्ट धनुर्धर उठाओ अपना गांडी हे गदाधारी भीम उठाइए अपनी गदा हे धर्मराज युदिष्ठिर उठाइए धर्म की धजा जब जब राजनीती करने वाले लोग असमवे दन्शील होंगे तब तब शस्त्र उठेगा यो युद्ध होगा सत्य और असत्य का न्याय और अन्याय का धर्म अधर्म और अधर्म का इसलिए ये धर्म युद्ध है जिसके लिए धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्र चुना गया है अर्थात ये युद्ध तो होगा नावासुदे निस संदे है पांचाली हे मधुसदन अंतिम सास लेती मेरी प्रतिशोत की ज्वाला को आपने पुढर जिवित किया है हे नरस्रेश्ट या पवचन है आश्वासन मात्र नहीं नारी के सम्मान को तार-तार होते देखा है आपने हे दिननात आपने मेरी लाज ठकी इन खुले केशों के साथ यदि मैं चिता तक जाती तो मेरा स्थान नरक में निश्चित था क्रिश्ने तुम्हारे रूप में समस्त नारी जाती का आपमान करने वालों को चिता भी नहीं मिलेगी उनके शवों पर विलाप करने वाला कोई नहीं होगा होंगे केवल कित कुमार बर्बरेक की कुमार बर्बरेक की दादी श्री बर्बरेक दादी श्री मुझे लगा कि आप मुझे याद कर रही हैं सो में यहाँ चला आया बैट जा पूत्र बर्बरेक विधाता ने तो मेरे भाग में प्रतिक्षा ही लिग दी है कभी अपनों की प्रतिक्षा उम्र भर तेरे दादे की प्रतिक्षा और अब तेरी प्रतिक्षा दादी श्री आपकी यही प्रतिक्षा तो आपके अपनों की शक्ति है आपने जिस कारे के लिए गुरुदेव श्री कृष्ण के पास भेजा था उनके मार्क दर्षन में वो पूर्ण हुआ आज आपके बर्बरीक को संसार की बड़ी से बड़ी शक्ती भी चुनौती नही अयूश मानभव पुत्र क्या तुम्हें मेरी सुध कभी नहीं आई मैं देन रात तुम्हारी ही जिनता में थी आप मेरी जननी है ऐसा हो सकता है कि मैं अपनी जननी को भूल जाओ आप दादी तथा पिता श्री सब मेरे हिर्दाय में बसे हुए हैं पुत्र जिस कारे है गुरुदेव के आशिरवात से देवी ने प्रकाठ होकर मुझे सिध्या प्रदान की धन्य है माता दादी वन में मेरी दादा श्री दादी द्रौपती तथा समस्त पांड़ो कुल से भेट हुई अच्छा तो तुम्हें उनके दर्शन प्राप्त हुए हां दादी श्री व अज्यात वास के पस्चात भी कौरों ने पांड़ों को नहीं स्वी करा मैं समझा नहीं दादी श्री राजपाट की लड़ाई में पांड़ों का धर्म है पांड़ों का सत्याहिंसा कर्म है कृष्ण शांती दूद बनकर मध्यता करने गये किन्तु दुर्योधन ने उनकी देख न सुनी यह तो अन्याय है युद्ध की तयारी हो चुकी है इधर केवल पांच पांड़ों तेरे पिता और स्रीकृष्ण है निश्चित रुप से विजय कौरों की होगी क्योंकि उनके पास तो आपार सेना है मेरे होते ऐसा कदापी नहीं हो सकता यदी कौरव सारे विश्व से एक विशाल सेना भी इखटी कर लें उनके पास मेरे इन बाड़ों का सामना करने का साहस नहीं है पुत्र तू अभी एक बालक है इतने बड़े युद्धाओं के समक्ष तू अकेला क्या कर सकेगा माते भगवान शिफ से मुझे शक्तिया प्राप्त हुई है व आते मैं केवल वहां जाकर युद्ध देखूंगा मैंने देवी सिधंभी का तथा भगवान शिफ को वचन दिया है कि जो पक्ष कमजोर सिध्धों का मैं केवल उसी की साहता करूंगा मेरे ये बाड़ केवल हाने वाले पक्ष के लिए चलेंगे पुत्र मौर्वी इसे मत आज पांडव कुल को इसकी अवशक्ता है जाओ पुत्र युद्ध जीत कराओ और इतिहास बनाओ सदा हारे का सहरा बनाओ युवक पता नहीं तुम मित्र हो या श्यत्रू किन्त वीर्था तुम्हारे अंग-अंग से छलकती दिखाई पड़ती है तुम यहां किस पक्ष को अपना समर्थन देने आया हो मैंने कोई निर्ड़ाय नहीं लिया है इस समय तो मैं युद्ध को निकट से देखने की समर्थन दे सकता है विचार करने की बाद तुम आत्र यह है कि कौन सा पक्ष धर्म कौन सा अधर्म की ओर है सुना है इस युद्ध में इतने महारती इकठा हो रहे हैं जो पहले कभी नहीं हुए सत्य है युवक केवल ये बताओ कि तुम अपना समर्थन किस पक्ष को दोगे मैं तो सदेव निर्बल के पक्ष में हूँ मैं पराचित का मित्र हूँ ये दैव विगुण है मानवी नहीं तुमारी सेना कहा है युवक मैं स्वयम एक सेना हूँ मैं अकेला ही युद्ध करके किसी भी सेना को परास्त कर सकता हूँ तुम्हारा व्यक्तित विचित्र है युवक सत्य तो प्रदर्शन के पड़ शाथ ही सिदोता है मैं दुर्पत पुत्र धृष्ट दुमने पांडो सेना का प्रधान सेना पती त तुम्हें अपने क्षेत्र से युद्ध देखने का निमंत्र देता हूँ धन्यवाद मुझे पांडव पक से यहीअपेक्षा थी दुरियोधन ने अपनी सेना के महारथियों से प्रश्न किया है कि उनमें से कौन कितने दिनों में सेना समेथ पांडवों का वदगर सकता है पितामा भीश्म और कृपाचारे ने एक मास दुरोणाचारे ने पंदरा दिन अश्वत थामा ने दस दिन तथा कर्ण ने छे दिनों में युद्ध की समाप्ती की घोशना की है केशो आपका तात्परी क्या है यही प्रश्न मैं आप सबसे करना चाहता हूँ कि आप मेंसे कौन कितने दिनों में समस्त कौरव सेना को नश्ट कर सकता है बसुदेव पितामा भीश्म और अन्य महारतियों का युद्ध से पहले ही विजय की घोशना करना तेरा धार है और हमारे शिवर में ऐसे ऐसे युद्धा हैं जिनोंने कभी पराजे का स्वाद नहीं चखा और यदि चाहें तो अकेले ही सारे कुरु सेना का डाश कर सकते हैं अब फिर भी अगर चित की शांती के लिए आप जानना चाते हैं तो सन्ये वस्धेव महादेव की सौगंद जब मेरे वाणों की वर्शा होगी तो अगनी बरसेगी और वो अगनी कुरु सेना और सेना पतियों को यू जला कर भसम कर देगी महाराज एक विचितर युवक आया है उसकी बातों में बड़वोलापन है किन्तो उसके मुखमंडल पर छलगता आत्म विश्वास उसकी कही गई इस बात को सत्यसाबित करता है वो कहता है कि मैं अकेले ही युद्शेत्र में समस्त सेना को समाप्त कर सकता हूँ यह तो किसी पागल का प्रलाप लगता है नहीं बात यो वक्ष है यो दिकी बात करता है चल कर देख तो लो उसे यो वक्ष गुरुदेव आप सुहृत है प्रडाम प्रभू आयुश्मान भाव पुत्र यह तुम्हारे दादाश्री अर्जुन है हां गुप्त शेत्र में हम अल्प समय के लिए मिले थे प्रडाम दादाश्री विजयी भव पौत्र गुरुदेव मुझे युद्ध की सूचना मिली और मैं चला आया हां वत्स युद्ध की घोशना हो चुकी है अब हमें अपने पक्ष की शक्ती का विस्तार करना होगा गुरुदेव अब आपको चिंता करने की क्या वशक्ता है आपका शिश्य सिद्ध शेत्र से सिद्ध्या प्राप करके लोटा है मैं अकेला ही समस्त कौरफ सिना को समाप्त कर सकता हूँ गुरुदेव यह मेरी साधना का प्रसाद जो मुझे देवी से धंविका और भगवान शिव ने दिये हैं इन बानों की विशेष्टा क्या है पुत्र पहला बार जब चलेगा तो जिन लोगों के वद की मैं काम ना करूंगा यह उन पर मित्यू चिन बना देगा पोत्र यह कुछ अथिशोक्ती नहीं लगती पूंसाद काम यह उन्रियों की विट्रेश काम की विवी कमाने लोगो जो जो झाला बना हम आड़ाओा इस व्रक्ष के सारे पत्ते मेरे लक्ष पर हैं गुरुदेव गुरुदेव पहले बाड़ ने अपना कारे पूरा कर दिया उत्र तुम्हें विश्वास है कि सारे पत्तों पर चिन लगते हैं हाँ गुरुदेव गुरुदेव अब मेरे दूसरे बाड़ को छोड़ने से जितने पत्तों पर चिन हैं वो भूमी पर गिर जाएंगे और तीसरा बाण तो प्रले के समान है यदी मैंने इसका प्रियोग किया तो सारी सिष्टी का विनाश हो जाएगा अब मुझे पूर्ण विश्वास है कि इस महा युद में हम पांटव दुर्बल नहीं हो सकते हैं दुर्बल तो अब कौरव लगते हैं ऐसा मत कहिए दादाश्री अनिथा अनर्थ हो जाएगा क्या अनर्थ होगा पुत्र गुरुदेव मैंने देवी सिध्धमरिका तथा भगवान शिव को वचन दिया है कि युद्ध में जो पक्ष कम्जोर सिध्ध होगा मैं उसकी और से युद्ध करूँगा तो इसका हर्त ये हुआ पौत कि बीच युद्ध में भी आप हमारी शत्रु का पक्ष ले सकते हो हाँ दादाश्री यदि युद्ध में कौरव पक्ष कम्जोर सिध्ध हुआ तो देवी को दिये वचन के अनुसार मुझे उनकी और से ही युद्ध करना पड़ेगा चलो पार्थ, विश्राम कर लो शमा करें को रुदेव, मैंने निड़ाय लिया है कि युद्ध शेत्र से बाहर रहकर ही युद्ध देखूंगा चलो पार्थ हे किशंग, हे जनादन, इस युद्ध में तो हमारी विजय निश्चित है निश्चंदे, किन्त जो मैं अभी सुनकर आ रहा हूँ, उसका अर्थ ये है कि पहले हमें पराजय की सीमा तक पहुँचना होगा और पराजय का आर्थ है पांडवों में से दो तीन के मृत्यू और पांडव सेना का विनाश पराजय, मैं कुछ समझा नहीं किशंग, पार्थ यदि हम कौरव सेना का नाश कर दें और विजय की ओर चलें तो बरबरीक अपने दो ही बाणों से अपने विजय ओल्लास को पराजय में बदल देगा तो आप क्या करें? तुम ही मताव मित्र, क्या सचमच बरबरीक के बाण चमतकारी होंगे? अवश्य मित्र, यदि वो वाण महादेव ने स्वयम बरबरीक को दिये हैं, तो निश्यत ही वो चमतकारी होंगे बरबरीक को युद्ध से हटाना होगा, अन्यथा ये युद्ध की दिशा बदल देगा ये धर्म युद्ध है, धर्म को बचाने है तू अब यही एक विकल्वशेश है प्रणा मुआ वार्म प्रणा मैं गुरु देव, प्रणा मुआ, दादाश्री। आयुष्मान भावा प्रभू, आप शांत क्यों हैं? क्या चिंता है आपको? पुत्र कल से युद्ध शुरू हो जाएगा देखे, मिलने की सोर जाता है मेरे होते, आपको चिंता करने की कोई अवश्रक्त नहीं है यदि कौर्वो की पक्ष में युद्ध जाता देखा तो मात्र दो शड में ही, मैं सारी युद्धाओं को समाप्त कर दूँगा मैं तुम्हारी शक्ती से परिचित हो पुत्र और ये भी जानता हो कि तुम्हारी हम में अनन्य भक्ती है किन्तू किन्तू क्या प्रभू पुत्र आज शुक्ल फालगुंद वादशी है आज की महिमा दुगनी हो जाती है किन्तू मुझे बताईए प्रभू मैं आपके दिये हर आदिश का पालन करूँगा वत्स सुरुदे युद्ध से पूर्व चंडी एक बली चाहती है और बली उसी की चड़ाई जाएगी जो अतुलित बलशाली होगा इसमें चिंता किस बात की है प्रभू चिंता इस बात की है वत्स कि इस प्रित्वी पर तीन ही ऐसे वीर हैं जिनकी बली स्वीकार होगी मैं तुम यारजुन नारायन नारायन पिशव पस एकनी सी बात है किशव क्या यही आपकी चिंता है तो हे जनारदन इस बली के लिए मैं अपने आपको प्रस्तुत करता हूं किशव अपने आपको तुम यह नहीं कर सकते पार्थ यह धर्म युद्ध है यदि एक फी पांडव कम हो जाएगा तो यह युद्ध धर्म युद्ध नहीं कहलाएगा पस एक ही मार्गशेश है मैं स्वयम ही अपना बलिदान दे देता हूं वैसे भी युद्ध ना करने की प्रतिग्या ली है मैंने एक सार थी तो हूं तुम्हारा नहीं केशाफ नहीं प्रभू आप मेरे गुरू है श्रेश्ट है सभी तरह से जेश्ट है मेरे यह अधिकार सिर्फ मेरा है मेरा मुझे आग्या दीजे प्रभू आपके चरणों की सौगन खाकर कहता हूं आपके ओ देश को पूरा करने के लिए मैं अपने शीष की बली देता हूं प्रभू यह कारे करने से मेरे वन्ष की कीर्थी बढ़ेगी यह सौभाग्य मैं अपने हादों से नहीं जाने दूँगा प्रभू सोची मत प्रभू उठाइए यह शस्त्र और मेरे शीष को धर से अलग करके चंडी मा को बली चड़ाइए मैं ऐसा नहीं कर सकता यदि मैंने ऐसा किया तो यह बलीदान नहीं होगा हत्या होगी जब मैं स्वेच्छा से यह शीष आपको सौप रहा हूं तो यह हत्या नहीं कहलाएगी धर्म यह कहता है वत्स कि बलीदानी स्वयम दान दे यदि मैं ऐसा करता हूं तो वो हत्या ही कहलाएगी यह बलीदानी यह वो हुआ यह बलीदात जब यह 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 नारायन नारायन पुत्र घटोतकच अब युद्र का कोई विकल्प नहीं धामराज घटोतकच पुत्र बर्बरीक ने श्रीकिष्ण के कहने पे अपना शीष दान कर दिया कि उन्वाणों की सत्यता की परिक्षा तो स्वैम वासुदेव ने लिया है कि इसमें तनिक भी संदे नहीं कि वे वाण छण में पूरे युद्ध को समाप्त कर सकते हैं कि अर्थात इसका ताथ पर यह हुआ और हम बिना युद्ध के हार जाएंगी अरे भांजे तुम सदैव विपरीथ ही क्यों सोचते हो क्यों मामा श्री दुशासन सत्य ही तो कह रहा है अरे भांजे अभी अभी ग्यात हुआ है कि भीम के पौत्र बर्बरीक ने क्रिश्न के कहने पर अपना शीषदान कर दिया है अर्थात अर्थात भांजे बर्बरीक की बृत्यू हो चुकी है अब उसके युद्ध करने का प्रश्नी युद्पन नहीं होता भीम और पांडो सारे शोका कुलें अवश्य इसमें भी क्रिश्न का कोई उदेश्य होगा पुत्र बर्बरी पुत्र ये तूने क्या किया वासुदेव ये आपने उच्जद नहीं किया अब मैं डिमबार मौर्वी को क्या उत्तर दूँगा एविश्वार ये तरी कैसी लीला है कौन सा बाब किया था मैंने इससे तो अच्छा हो था पुत्र बर्बरी से पहले मुझे ही प्रत्यों आजाती है कम से कम ये ये दुख तो नहीं सहसा पुरता है ये आपने क्या क्या वासुदेव और इसके पीछे आपका क्या उत्तेश्य है बोले नतेश्यों वत्स भगवान श्री कृष्ण ने महाबली परबरिक से ये शीष्टान किस कारण मांगा मैं बता दी हूँ प्रह्मदेव द्वारा घमन करने पर इन्हें ये श्राप दिया गया कि अगले जनम में जब प्रित्वी पर धर्म की रक्षा के लिए युद होगा तब श्री कृष्ण के द्वारा इन्हें मोक्ष प्राप्थ होगा और वे ही इनकी मृत्यों का कारण बनेंगे इसलिए इसमें श्री कृष्ण का कोई दोश नहीं आपको श्री कृष्ण पर कोई दोश नहीं लगाना चाहिए हे केशो मुझे क्षमा करें क्षमा करें हे देवी यह एक भक्त का शीश है इसे अम्रिद से सीचो और अजरामर बना दो प्रडाँ प्रभू कीरतीमान भव पुत्र बरबरीक तुम्हारे त्याग साधना और तुम्हारे इस महान शीशदान ने तुम्हें नर से नर श्रेष्ट बना दिया है तुम जैसा महात्मा केवल सृष्टी के कल्यान के लिए आता है आज मैं तुम्हें अपना वो नाम देता हूं जो माता यशुदा ने स्वयम मुझे दिया था शाम नारायर नारायर और तुम्हें मैं अपनी सारी शक्ती भी प्रदान करता हूं कलियूग में तुम्हें लोग शाम के नाम से पुकारेंगे जैश्री शाम जैश्री शाम जैश्री शाम वाट्स अपनी इच्छा मुझे बताओ हे नारायर, हे शाम मेरी दो इच्छाए हैं प्रथम इच्छा मेरी देह को आपके हाथ से अगनी मिले और मेरी दूसरी इच्छा मैं महाभारत का युद्ध देखने आया था मैं वो देखना चाता हूँ तुम्हारी दोनों इच्छाएं पूर्ण होंगी वाट्स तुम्हारे इस शीश का कभी अंत नहीं होगा वीज़ प्यास शुम्हारी वे लोड़ो ए रूब्ट लूआ जायाँ आख सिंग रशेंगा जाख लूए लूए अजयाँ उचानी वाला हुआप लूई दीश खिर पाला कर दोंगाश सिंग का अज़िए हुआप अपालिए पाला कि अज़ आखी दू़ा हुआपशचा उब ए अंगाश गाला कि हुआ नहाँ झाल चर्णारे हुआ हुआ ऑग करेंट गो गुद करेंट पर्ि कि आढे करfeit ंई खी अङं अप अप . डुट है अव अब साफिन यॲत खी अभ्ड़ंह अजियो ョुू मैं वर मुट आढे कि वरो कर दो कि ब स्थरे कर दोदे लो कर दो कि अढ़ है कि या gefाडार कि अरू कि अर्फ ला गार वार, कि अर भूमा फह प्लाओ कि घर रड़ कि अर कि अर्फ लार कि अ सबस्या है ग्यूह लग यस वपन में जेहनी ही किесто पारी वरिषन में लग में लग बारी में ले विएम घ्याच। जुट लग्रहल लूग वरिषन दो यहां प्रहुट रखिए! कुरुक्षेत्र के युद्ध में पांडवों की जीत हुई और कौर्वों की हार चारों और से पांडवों की जैजैकार सुनाई दे रही थी पांचों पांडविस युद्ध कश्रे स्वयम ही ले रहे थे मैंने धर्म की मर्यादा का पालन करते हुए युद्ध का संचालन किया और इसलिए हमें विजेश्री का प्रसाद मिला बड़े भाईया इस युद्ध के सबसे बड़े खलनायक तरियोधिन का वद्ध यदी माइना करता तो ये युद्ध कभी जीता नहीं जा सकता था मैले भाईया यदी पिटा मा भीश्म बाणों की शया पर नहीं लेटे होते हैं तो विजेश्री का मुकुट किसके शीश पे रखना चाहिए ये तो बड़ा बिकट प्रश्न है भीश्म भाईया इसका उतर मैं कैसे दे सकता हूँ मैं तो केवल पार्थ का सार्थी था आँ लेकिन एक माहान योध्धा है जिसने ये सारा युद्ध देखा है उस महादानी उस शीशदानी से अवश्य पूच सकते चले खुले नारायन नारायन प्रडाम प्रभु है शीशदानी तुमने महाभारत युद्ध देखा हाँ नारायन संपूर देखा तुम्हारे ये पांचों पितामा इस बात पर विवाद कर रहें पुत्र कि इस युद्ध में विजय किसके कारण प्राप्त हुई सोच समझ कर उत्तर देना पौत्र ना जाने किस आधार पर आप सब अपने आपको इस युद्ध का नायक मान रहे हैं आप बड़े दादा धर्मराज युद्धिष्टेर आपने असत्त्य भाषण करके अपने गुरू दुरौन अचारे का वद्ध कर दिया मेरे पितामा भीम आपने गदा युद्धिके नियमों का उलंगन करके दादा धुर्योधन का वद्ध किया गांडी धरी आप आपने तो युद्धिस से पूर्वी गांडी फेक दिया था पितामा भीश्मु को आपने शिखंडी का आश्रे लेकर बाड़ों की शैया पर सुलाया दादा करण से आपके प्राणों की रख्षा के लिए मेरे पिता घटोदकच ने अपने प्राणों क्या होती दी नहीं, आप मेंसे कोई भी नहीं है इस युद्ध का नायक, इस युद्ध के एक ही महा नायक है मेरे गुरुदेव श्री कृष्ण मुझे तो पूरे युद्ध में गुरुदेव श्री कृष्ण और उनके सुदर्शन चक्र के सिवा और कुछ नहीं दिखाई दिया गुरुदेव श्री कृष्ण केवन दादा अर्जुन के सार्थी नहीं, इस महायुद्ध के सार्थी थे, कृष्ण, केवन श्री कृष्ण हे वासुदेव, हे केशव, हमें श्रमा कीजिए, एहंका अर्विवेक का शत्रू होता है एक एशव, युद्ध में यदि आप हमारे साथ ना होते, तो कदाभी हमें विजय प्राप्त ना होती ए शीषदानी, इस युद्ध ने अन्याई कौरवों को दंड दिया, पांडवों को हस्तिनापुर का राज्य दिया, मानवता को शान्ती दी किन्तु इस युद्ध ने तुम्हें क्या दिया, पुत्र? हे नारायन, ये आप भली भाती जानते हैं, मुझे अपने कर्म का कोई पुरस्कार नहीं चाहिए हे निश्काम कर्मयोगी, तुम्हारे कर्म का पुरस्कार तो मैं तुम्हें दूँगा कलियुग में तुम मेरे ही नाम से जाने जाओगे और मेरी सारी शक्तियां तुम्हें नहित होंगी जो भी मनुष्य तुम्हारी पूजा करेगा, उसकी सारी मनो कामनाएं पूर्ण हो मेरी लिए क्या आग्या है प्रभू? पुत्र कलियुग का प्रसार बढ़ते ही तुम खाटू नाम के स्थान पर प्रकट हो जाओगे वहां की भूमी अत्यंत पवित्र और पावन है घंडेला का राजा अत्यंत धार्मिक प्रवर्ति का है जब तक ये प्रित्वी है पुत्र जब तक सूर्य चंद्रमा है जब तक ये सारे नक्षत्र है तुम लोगों के लिए पूजनी और बंदनी होगे तुम्हारे शीश की पूजा होगी पुत्र तुम शाम नाम से जाने जाओगे और हारे का सहारा बनोगे ओम नमो भगवते वासु देवाई भीम जीप ब्राता शिरी पांचाली तो अब सच मुझ थक चुकी है और मेरे अनुज भी अब तुम मजले होने का करतवे निभाओ और जाकर देखो आस पास कोई जल की विवस्ता या विश्राम करने का उचिस स्थान है या नहीं और हाँ शिग्र लोटना भीम क्योंकि बारा बरस की बनवास की अवधी अब समाफ्थ होने को है और दुर्योधन के सैनिक हमें सियार की भाती सूंगते फिर रहे है जो आग्या ब्राता शिरी ये क्या कर रहे हो देखने में तो भद्र और व्यवार में चांडा लगते हो मूर्क बालक तुम्हारे माबापने शिक्षा नहीं दी तुम्हें बनो से कैसे बात करते हैं जाओ और अपने माता पिता से पूछ कर आओ कि इस ताल को गंदा करके तुम कौन सा अच्छा काम कर रहे हो जल गंदा नहीं करूँगा तो हाथ पैर कैसे धूँगा शीगरी इस ताल से निकलो इस ताल से मैं देवी के स्नान के लिए जल लेता हूँ और तुम इससे गंदा कर रहे हो जल का उपयोग नहाने धोने और शरीर की गंदगी दूर करने के लिए होता है मंद बुद्धी वो जल बहती धारा का होता है जहां गंदगी रुकती नहीं ये ताल है नदी नहीं तुम यहाँ से निकलो अने था मैं अपनी सभ्यता की सीमा लांग जाऊँगा मैं नहीं जाऊँगा तो क्या कर लोगे अभी बताता हूँ मैं बच्चों पे हाथ नहीं उठाता किन्तु तुमने सारी सीमा तोड़ दी तो मैं तो सभ्यता सिखाने पड़ेगी खैरो वट्स यह तुम क्या कर रहे हो प्रभू इसने पूजा का जला पवेत्र किया है मैं ऐसे दंड दूँगा ऐसा मत खरो वट्स यह माहभली भीम तुम्हारे दादा है मेरे दादा श्री भीम हाँ मुझे शमा कीजिए दादा श्री मुझे शमा कीजिए तुम मेरे पोत्र हो और मेरे गटोत काच के पुत्र हाँ दादा श्री मुझसे अंजाने में ऐसा अपराध हुआ है जिसकी कोई शमा नहीं नहीं पोत्र नहीं भूल मुझसे भी हुई है मैंने भी बड़े होने का कोई अच्छा परिचे नहीं दिया मेरे लिए मात्र जल था और तुमारे लिए पूजा का स्थाल इसलिए भूल जाओ जो भी हुआ कैसे भूल जाओ दादा श्री मैंने अपनी शक्ती का दुरूपियों किया वो भी अपने दादा श्री पर मुझे इसके लिए अपने आपको दंड देना होगा नहीं पौत्र नहीं मैंने तुमारा बाले काल नहीं देखा हर पौत्र बाले काल में अपने दादा पे हाथ उठाता है मन मेला न करो पौत्र हमारा मिलना शायद इसी प्रकार लिखा था प्रिये भीन तुमने आने में बहुत विलम कर दिया और ये ब्रादा शिरी ये बरबरीक है मौरवी और गटोट चका पूत्रह के और वरी ज aí के तुमारे बड़े दादा युदिस्थ़ और दादा अरजुन नकल ऑर उर तुमारी दादी द्रापदी प्रडाम दादी श्री आईश्मार भगा बर्बरीक बड़ा सुंदर नाम है सुंदरता के साथ साथ ये अद्बुत शक्तिशाली भी है और जानते हो दुरॉपती इसने मुझे मल्युद में प्रास्त किया ये बालक आपको हां दुरॉपती यह यहां वन में सिद्धियां प् और मेरी इससे भेट होगे पुत्र बरबरीक तुम्हारी दादी श्री हेडिंबा माताश्री और पिताश्री कैसे है दादाश्री जबसे मैं श्री कृष्ण से शिक्षा प्राप्त करके निकला हो तब से उनके दर्शन नहीं हुए लेकिन ये विदित है कि वो सदेव पिता में लगी रहती हैं गोड़ी के टापों की अवाज दादाश्री लगता है दुरियोधन के सैनिक हमें ढूंडते हुए यहां तक आप पहुचे हैं हमारा वनवास तो समाथ हो चुका है अब हमारा अग्यात्वास चुरू हो रहा है कदाची तुम्हारा कथल सकते हर्जुन और यदि उन्होंने हमें ढूंड निकाला तो एक बार फिर हमें बारा बरस का बनवास और एक बरस का अज्यात्वास सेहना होगा वो आपको नहीं ढूंड पाएंगे दादाश्री ये बर्बरीक आपके पौत्र का वचन है आखे खोलो पूत्र प्रडाम प्रभू कल्यान हो हम तुम्हारी आराधना से अती प्रसन है पूत्र कहो क्या फर्मागना चाहते हो प्रभू प्रथा में इच्छा थी कि आपके दर्शन हो वो अब पूर्ण हुई और दूसरी मैं ऐसी शक्ती चाहता हूँ प्रभू जिससे मैं दुर्बल और निसाहाय लोगों की रक्षा कर सकूँ हम इन्हें स्विकार करो पुत्र ये बान बहुत अचूप बान है पहला बान छोड़ने से तुम युद्ध भूबी में जिनका भी वत करने की काम न करोगे ये बान उनके शरीर पर मृत्यू चिन्ह बना देगा तूसरे बान के चलने से जिन जिन के शरीरों पर मृत्यू चिन्ह बने है ये उनका वत कर देगा तथा तीसरा बाण सम्मस्त स्रिष्टी का विनाश कर देगा किन्तु ध्यान रहे पुत्र इन बाणों का कभी दुरुपयोग मत करना स्मरन रहे तुम सदैव दुर्भल का साथ दोगे हारे का सहारा बनोगे जो आग्या प्रभु बरबरिक को प्रलय वाली शक्ती मिल गई इन तीन बाणों की साहिता से वो विश्व भर की सेना को अकेले समाप कर सकता था पांडव दुरुपदी के साथ अपना एक वर्ष का ग्यातवास पूरा करने महराज विराट की राजधानी पहुँच गए दुरुपदी शेलिंदरी बन गई और उसे महराणी सुदेशना ने अपनी सेवा में रख लिया युदिश्टर विराट नरेश के विशेश शेवक हो गए भीमरसोया बन गए अर्जुन ने विराट पुत्री उत्तरा को नित्त की शिक्षा दी नकुल अश्वशाला की देख भाल करने लगे और सहदेव ने चरवाहे का कार्य किया अग्यातवाज सबाप्त होते ही पांडवों का दूद बनकर श्री क्रेशन कौरवों के पास गए परंतु दुरियोधन ने उनकी बात नहीं मानी युद्ध होगा बड़े भाईया अवश्य होगा युद्ध को टालने का मेरा अंतिम प्रयास मेरा शांती प्रस्ताव विफल हो गया मामा शकुनी के द्यूद के पासे अब जुए की विसाथ से निकल कर नर संगार का नरित्य कर रहे है हस्तिनापूर नरेश ध्रतराष्ट ने नेत्रहींता को अपना रक्षा कवच बना लिया है और पुत्रमोह के कारण वो अपना राजधर्म भूल चुके है मैंने आप पांड़ों के लिए केवल पांच गाउं मांगे थे किन्तु दुरियोधन ने कहा कि पांच गाउं तो क्या वो सुई की नोक के बराबर भूमी भी नहीं देगा हे केशव सत्ता और शक्ति के मद में चूर अनुज दुरियोधन चाहे कुछ भी कहे किन्तु पांड़ों की ओर से अंतिम नर्णय लेने का अधिकार मैं आपको सुफता हूँ बात है प्रशन अब केवल न्याई संगत अधिकार का नहीं है महाराज अब प्रशन है धर्म का और मैं तो सदैव धर्म के हित की बात करूँगा और यही कहूंगा कि हे सर्वशेष्ट धनुर्धर उठाओ अपना गांडीव हे गदाधारी भीम उठाइए अपनी गदा हे धर्मराज युदिष्ठिर उठाइए धर्म की धजा जब जब राजनीति करने वाले लोग असमवे दन्शील होंगे तब तब शस्त्र उठेगा यह युद्ध होगा सत्य और असत्य का न्याई और अन्याई का धर्म और अधर्म का इसलिए यह धर्म युद्ध है जिसके लिए धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्र चुना देया है अर्थात यह युद्ध तो होगा नावासुदे निस संदे है पांचाली हे मधुसुदन अन्तिम सास लेती मेरी ब्रतिशोत की जुआला को आश्वासन मात्र नहीं नारी के सम्मान को तार तार होते देखा है आपने हे दिननात आपने मेरी लाज ढगी इन खुले केशों के साथ यदि मैं चिता तक जाती तो मेरा स्थान नरक में निश्चित था कृष्णे तुम्हारे रूप में समस्त नारी जाती का आपमान करने वालों को चिता भी नहीं मिलेगी उनके शवों पर विलाप करने वाला कोई नहीं होगा होंगे केवल किद कुमार बर्बरेक के दादिश्री बर्बरेक विधाता ने तो मेरे भाग में प्रतिक्षा ही लिग दी है कभी अपनों के प्रतिक्षा उम्र भर तेरे दादे की प्रतिक्षा और अब तेरी प्रतिक्षा दादिश्री आपकी यही प्रतिक्षा तो आपके अपनों की शक्ति है आपने जिस कारे के लिए गुरुदेव श्री कृष्ण के पास भेजा था उनके मार्क दर्षन में वो पूर्ड हुआ आज आपके बर्बरीक को संसार की बड़ी से बड़ी शक्ती भी चुनौती नहीं दे सकती पुत्र बर्बरीक? प्रडाम माते अयुश मान भव पुत्र क्या तुम्हें मेरी सुद्ध कभी नहीं आई? मैं देन रात तुम्हारे ही जिनता में थी आप मेरी जननी है ऐसा हो सकता है कि मैं अपनी जननी को भूल जाओ? आप, दादी, तथा पिता श्री सब मेरे हिर्दाय में बसे हुए हैं पुत्र, जिस कारे है तु पासुदेव ने तुम्हें कुप्ट शेत्र भेजा था वो पून हुआ? हाँ माते गुरुदेव के आशिरवात से देवी ने प्रकाठोकर मुझे सिध्या प्रदान की धन्य है माता दादी वन में मेरी दादा श्री दादी द्रौपती तथा समस्त पांड़कुल से भेट हुई अच्छा, तो तुम्हें उनके दर्शन प्राप्त हुए? हाँ दादी श्री वो कह रहे थे कि उनका अज्यातवास चल रहा है यदि किसी नोंने देख लिया तो उन्हें फिर से बनवास जाना पड़ेगा हाँ पुत्र अज्यातवास के पस्चात भी कौरों ने पांड़ों को नहीं स्विकरा मैं समझा नहीं दादी श्री राजपाट की लड़ाई में पांड़ों कोरों में लड़ाई छिड़ गई है चल बल कोरों का धर्म है पांड़ों का सत्याहिंसा कर्म है कृष्ण शांति दूद बनकर मध्यता करने गए किन्तु दुर्योधन ने उनकी एक न सुनी यह तो अन्याय है युद्ध की तयारी हो चुकी है इधर केवल पांच पांड़ों तेरे पिता और स्रीकृष्ण है निश्चित रुप से विजय कौरों की होगी क्योंकि उनके पास तो अपार सेना है मेरे होते ऐसा कदापी नहीं हो सकता यदि कौरफ सारे विश्व से एक विशाल सेना भी इखटी कर ले उनके पास मेरे इन बाड़ों का सामना करने का साहस नहीं है पुत्र तु अभी एक बालक है इतने बड़े युद्धाओं के समक्ष तु अकेला क्या कर सकेगा माते भगवान शिव से मुझे शक्तिया प्राप्त हुई है वर्दान के स्वरूप मेरे पास तीन अमोग बाड़ हैं जो किसी भी शत्रों को एक पल में समाप्त कर सकते हैं मुझे युद्ध शेत्र में जाने की आग्या दीजे माताश्री किन्टू पुत्र माते मैं केवल वहां जाकर युद्ध देखूंगा मैंने देवी सिध्धमरिका तथा भगवान शिव को वचन दिया है कि जो पक्ष कमजोर सिध्धों का मैं केवल उसी की साहता करूंगा म जाओ पुत्र युद्ध जीत कराओ और इतिहास बनाओ सदा हारे का सहरा बनाओ युवक पता नहीं तुम मित्र हो या श्यत्रू किन्तु वीर्था तुम्हारे अंग-अंग से छलकती दिखाई पड़ती है तुम यहां किस पक्ष को अपना समर्थन देने आया हो मैंने कोई निर्ड़ाय नहीं लिया है इस समय तो मैं युद्ध को निकट से देखने की अनुमती लेने आया हूँ वो तो तुम्हें सरलता से प्राप्थ हो जाएगी युवक ये धर्म युद्ध है कोई भी युद्धा बिना दबाओ के किसी भी पक्ष को अपना समर्थन दे सकता है विचार करने की बाद तो मातर ये है कि कौन सा पक्ष धर्म कौन सा अधर्म की ओर है सुना है इस युद्ध में इतने महारती इकठा हो रहे हैं जो पहले कभी नहीं हुए सत्य है युवक केवल ये बताओ कि तुम अपना समर्थन किस पक्ष को दोगे मैं तो सदेव निर्बल के पक्ष में हूँ मैं पराजित का मित्र हूँ ये दैव्वी गुण है मानवी नहीं तुम्हारी सेना कहा है युवक मैं स्वयम एक सेना हूँ मैं अकेला ही युद्ध करके किसी भी सेना को परास्त कर सकता हूँ तुम्हारा व्यक्तित्व विचित्र है। युवक सक्थ तो प्रदशन के पडशाधी सी दोता है। मैं दुर्पत्पुत्र धृष्ट दुम्ने पांडो सेना का प्रधान सेना पती। तुम्हें अपने शेत्र से युद्ध देखने का निमंत्र देता हूं। धन्यवाद मुझे पांडव पक्स से यही अपेक्षा थी। दुर्योधन ने अपनी सेना के महारथियों से प्रश्न किया है कि उनमें से कौन कितने दिनों में सेना समेत पांडवों का वदगर सकता है। पितामाभीश्म और कृपाचारे ने एक मास। दुर्णाचारे ने पंदरा दिन। अश्वत थामाने दस दिन। तथा करण ने छे दिनों में युद्ध की समाप्ती की घोशना की है। केशो, आपका तात्परी क्या है। यही प्रश्ण मैं आप सबसे करना चाहता हूँ, कि आप में से कौन कितने दिनों में समस्त कौरव सेना को नश्ट कर सकता है। वसुदेव, पितामाभीश्म और अन्य महारतियों का युद्ध से पहले ही विजय की घोशना करना नेरा धार है। और हमारे शिवर में ऐसे ऐसे युद्धा हैं, जिनने कभी पराजय का स्वाद नहीं चखा। और यदि चाहें, तो अकेली इस सारे कुरु सेना का नाश्ट कर सकते हैं। और हे वसुदेव, जहां स्वयम आप हैं, वहां पराजय का तो प्रश्णी नहीं उठता है। महादेव की सौगंद, जब मेरे वाणों की वर्शा होगी तो अगनी बरसेगी, और वो अगनी कुरु सेना और सेनापतियों को यू जलाकर बसम कर देगी, जैसे गिर्शम रितू सुखिवी गास को जलाकर राप कर देती है। महाराज, एक विचित्र युवक आया है, उसकी बातों में बड़बोलापन है, किन्तो उसके मुखमंडल पर छलगता आत्म विश्वास, उसकी कही गई इस बात को सत्यसाबित करता है। वो कहता है कि मैं अकेले ही युद्शेत्र में सवस्त सेना को समाप्त कर सकता हूँ। ये तो किसी पागल का प्रलाप लगता है। नहीं पार्थ, यो वक है, युद्ध की बात करता है, चल कर देख तो लो उसे। युवक। गुरुदेव, आप सुरुदे। प्रडान प्रभू। आयुश्मान भाव। पुत्र ये तुम्हारे दादा श्री अर्जुन है। हाँ, गुप्त शेत्र में हम अल्प समय के लिए मिले थे। प्रडाम दादा श्री। विजयी भव पौत्र। गुरुदेव, मुझे युद्ध की सूचना मिली और मैं चला आया। हाँ, वत्स। युद्ध की घोशना हो चुकी है। अब हमें अपने पक्ष की शक्ती का विस्तार करना होगा। गुरुदेव, अब आपको चिंता करने की क्या अवशक्ता है। आपका शिश्य सिद्ध शेत्र से सिद्ध्या प्राप करके लोटा है। मैं अकेला ही समस्त कौरफ सिना को समाप्त कर सकता हूँ। गुरुदेव, ये है मेरी साधना का प्रसाद, जो मुझे देवी से धंबिका और भगवान शिव ने दिये। इन बाणों की विशेष्टा क्या है पुत्र। पहला बार जब चलेगा तो जिन लोगों के वद की मैं काम ना करूँगा ये उन पर मृत्यू चिन बना देगा। पॉत्र, ये कुछ अतिशोक्ति नहीं लगती। प्विश्ण मृत्र, ये लगती। इस व्रक्ष के सारे पत्ते मेरे लक्ष पर हैं गुरुदेव इस ब hora कि भंग्रे एक अजर जरा नुरा इस अल्सिर उत्भा मेरा हैं historically कि अपसले स्थर्च के सनु में आये कि इस व्रक्ष दल्सिय में सेल्ड़ु है गुरुद कोझने। गुरुदेव पहले बाड़ ने अपना कारें पूरा कर दिया पुत्र तुम्हें विश्वास है कि सारे पत्तों पर चिन लग गए हैं हाँ गुरुदेव गुरुदेव अब मेरे दूसरे बाड़ को छोड़ने से जितने पत्तों पर चिन हैं वो भूमी पर गिर जाएंगे और तीसरा बाड़ तो प्रलय के समान है यदि मैंने इसका प्रियोग किया तो सारी सिर्ष्टी का विनाश हो जाएगा मैं इसका प्रियोग कभी नहीं करूँगा रुग जापौत अब मुझे पूर्ण विश्वास है कि इस माहा युद में हम पांटव दुर्बल नहीं हो सकते दुर्बल तो अब कौरव लगते हैं ऐसा मत कहिए दादाश्री अनेथा अनर्थ हो जाएगा क्या अनर्थ होगा पुत्र गुरुदेव मैंने देवी सिद्ध अमरिका तथा भगवान शिव को वचन दिया है कि युद्ध में जो पक्ष कमजोर सिद्ध होगा मैं उसकी और से युद्ध करूँगा तो इसका अर्थ ये हुआ पॉत्ध कि बीच युद्ध में भी आप हमारी शत्रु का पक्ष ले सकते हो हाँ दादा श्री यदि युद्ध में कौरव पक्ष कमजोर सिद्ध हुआ तो देवी को दिये वचन के अनुसार मुझे उनकी और से ही युद्ध करना पड़ेगा चलो पार्थ विश्राम कर लो शमा करें कौरुदेव मैंने निड़ाय लिया है कि युद्ध शेत्र से बाहर रहकर ही युद्ध देखूँगा चलो पार्थ हे किशन हे जनादन इस युद्ध में तो हमारी विजय निस्टित है किन्त जो मैं अभी सुनकर आ रहा हूं उसका अर्थ यह है कि पहले हमें पराजय की सीमा तक पहुँचना होगा और पराजय का अर्थ है पांडवों में से दो तीन की मृत्यू और पांडव सेना का विनाश पराजय मैं कुछ समझा नहीं किशा पार्थ यदि हम कौरव सेना का नाश कर दें और विजय की ओर चलें तो बरबरीक अपने दो ही बानों से अपने विजय और लास को पराजय में बदल देगा तो आप क्या करें तुम ही बताव मित्र क्या सचमच बरबरीक के बान चमतकारी होंगे अवश्य मित्र यदि वो वान महादेव ने स्वयम बरबरीक को दिये हैं तो निश्च थी वो चमतकारी होंगे वरबरीक को युद्ध से हटाना होगा अन्यथा ये युद्ध की दिशा बदल देगा ये धर्म युद्ध है धर्म को बचाने है तु अब यही एक विकल्व शेश है अम सुरुदे प्रणाम गुरुदेव प्रणाम दादाश्री अयुश्मान भवा प्रभु आप शांत क्यों है क्या चिंता है आपको पुत्र कल से युद्ध शुरू हो जाएगा देखे निलने की सोर जाता है मेरे होते आपको चिंता करने की कोई अवश्यक्त नहीं है यदि कौर्वो की पक्ष में युद्ध जाता दिखा तो मात्र दो शड में ही मैं सारी युद्धाओं को समाप्त कर दूंगा मैं तुम्हारी शक्ती से परिचित हो पुत्र और ये भी जानता हूँ कि तुम्हारी हम में अनन्य भक्ती है किंतू क्या प्रभू पुत्र आज शुक्ल फालगुंद वादशी है आज की महिमा दुगनी हो जाती है किंतू मुझे बताईए प्रभू मैं आपके दिये हर आदिश का पालंग करूँगा वत्स सुरुदे युद्ध से पूर्व चंडी एक बली चाहती है और बली उसी की चड़ाई जाएगी जो अतुलित बलशाली होगा इसमें चिंता किस बात की है प्रभू चिंता इस बात की है वत्स कि इस प्रित्वी पर तीन ही ऐसे वीर है जिनकी बली स्वीकार होगी मैं तुम यारजुन नारायन नारायन खेशव बस इतनी सी बात है किशव क्या यही आपकी चिंता है तो हे जनारदन इस बली के लिए मैं अपने आपको प्रस्तुत करता हूं किशव अपने आपको तुम यह नहीं कर सकते पार्थ यह धर्म युद्ध है यदि एक भी पांडव कम हो जाएगा तो यह युद्ध धर्म युद्ध नहीं कहलाएगा पस एक ही मार्गशेश है मैं स्वयम ही अपना बलिदान दे देता हूं वैसे भी युद्ध ना करने की प्रतिग्या ली है मैंने एक सार थी तो हूं तुमारा नहीं केशव नहीं प्रभू आप मेरे गुरू है श्रेष्ट है सभी तरह से जेष्ट है मेरे यह अधिकार सिर्फ मेरा है मेरा मुझे आग्या दीजे प्रभू आपके चरणों की सौगन खाकर कहता हूं आपके ओदेश को पूरा करने के लिए मैं अपने शीष की बली देता हूं प्रभू ये कारे करने से मेरे वंश की कीर्थी बढ़ेगी ये सौभागे मैं अपने हादों से नहीं जाने दूगा प्रभू सोची मत प्रभू उठाए ये शस्त्र और मेरे शीष को धर से अलग करके चंडी मा को भली चड़ाईए मैं ऐसा नहीं कर सकता यदि मैंने ऐसा किया तो ये बलीदान नहीं होगा हत्या होगी जब मैं स्वेच्छा से ये शीष आपको सौप रहा हूं तो ये हत्या नहीं कहलाएगी धर्म ये कहता है वत्स कि बलीदानी स्वेयम दान दे यदि मैं ऐसा करता हूँ तो वो हत्या ही कहलाएगी अच्छा नहीं है नारायन, नारायन पुत्रगटोटकच, अब युद्र का कोई विकल्प नहीं भैमराज, घटोटकच, पुत्र बर्बरीक ने च्रिकिष्णि के कहने पे अपना शीषदान कर दिया उन वाणों की सत्यता की परिक्षा तो स्वैम वासुदेव ने लिया इसमें तनिक भी संदे नहीं कि वेवान छण में पूरे युद्ध को समाप्त कर सकते हैं अर्थात इसका ताथ पर ये हुआ और हम बिना युद्ध के हार जाएंगे अरे भाणजे तुम सदैव विपरीथ ही क्यों सोचते हो क्यों ममा श्री दुशासन सत्ते ही तो कह रहा है अरे भाणजे अभी अभी ग्यात हुआ है कि भीम के पौत्र बर्बरीक ने क्रिश्न के कहने पर अपना शीषदान कर दिया है अर्थात अर्थात भाणजे बर्बरीक की मृत्यू हो चुकी है अब उसके युद्ध करने का प्रश्नी उद्पन नहीं होता भीम और पांडो सारे शोका कुल है अवशी इसमें भी क्रिश्न का कोई उदेश्य होगा पुत्र बर्बरीक पौत्र ये तूने क्या किया वासुदेव ये आपने उच्चत नहीं किया अब मैं हेडिमबा और मार्वी को क्या उत्तर दूँगा ये विश्वाद ये तरी कैसी लीला है कौन सबाब किया था मैंने इससे तो अच्छा होता पुत्र बर्बरीक से पहले मुझे ही प्रत्युआ जाती है कम से कम ये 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 दुख तो नहीं से अज़र परता है ये आपने क्या क्या वासुदें और इसके पीछे आपका क्या उत्देश्य है बोले नतेश्य हूं भगवान श्री कृष्ण ने महाबली बर्बरिक से ये शीष्टान किस कारण मांगा मैं बता दी हूं ब्रह्मद्यों द्वारा घमंड करने पर इन्हें ये श्राप दिया गया कि अगले जनम में जब प्रित्वी पर धर्म की रक्षा के लिए युद होगा तब श्री कृष्ण के द्वारा इन्हें मोक्ष प्राप्थ होगा और वे ही इनकी मृध्यों का कारण बनेंगे इसलिए इसमें श्री कृष्ण का कोई दोश नहीं आपको श्री कृष्ण पर कोई दोश नहीं लगाना चाहिए हे केशो मुझे ख्षमा करें हे देवी ये एक भक्त का शीश है इसे अम्रित से सीचो और अजरामर बना दो प्रडाम प्रभू कीरतीमान भव पुत्र बर्बरीक तुम्हारे त्याग साधना और तुम्हारे इस महान शीशदान ने तुम्हें नर से नर श्रेष्ट बना दिया है तुम जैसा महात्मा केवल सृष्टी के कल्यान के लिए आता है आज मैं तुम्हें अपना वो नाम देता हूँ जो माता यशोदा ने स्वयम मुझे दिया था शाम नारायन नारायन और तुम्हें मैं अपनी सारी शक्ति भी प्रदान करता हूं कलियुग में तुम्हें लोग शाम के नाम से पुकारेंगे जैश्री शाम जैश्री शाम जैश्री शाम अपनी इच्छा मुझे बताओ हे नारायन, हे शाम, मेरी दो इच्छाएं हैं प्रथम इच्छा मेरी देह को आपके हाथ से अगनी मिले और मेरी दूसरी इच्छा मैं महाभारत का युद्ध देखने आया था मैं वो देखना चाहता हूं तुम्हारी दोनो इच्छाएं पूर्ण होंगी वत्स तुम्हारे इस शीश का कभी अंत नहीं होगा कर दो कर दो कि भीघ चुटि5 अपर आव कि भीघden कॉट वीघर नकै近ग कर दो सबची कर दो खर बुरुदार पना सब्सक्राश कर दो अजम कर दो प्रूब पीछ़ए चाहँ है